चलो फिर शुरू कर लेते हैं यार, बहुत देर हो गई है, शुरू तो कर ही लेते हैं। पहला क्वेश्चन कोई नहीं है। सबसे पहले हम करने वाले हैं फॉर्मूला रिवीजन। जल्दी से, अगर किसी ने मेरी वाली रील देखी होगी, कौन सी रील नहीं यार, इंस्टाग्राम पे थोड़ी डाली है, यूट्यूब वाला शॉर्ट देखा होगा जिसमें मैंने सारे के सारे फॉर्मूला रिवाइज कराए थे। जल्दी से सबको पता होगा कि पहला फॉर्मूला कौन सा है। पहला फॉर्मूला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। जल्दी से बताओ पहला फॉर्मूला, जल्दी से यार, सभी के सभी फॉर्मूला को हमें रिवाइज करना है। पहला फॉर्मूला, पहला फॉर्मूला स्टार्ट तो कर दिया, फॉर्मूला बताओ यार, सबसे पहले सारे के सारे फॉर्मूला रिवीजन करेंगे हम। मैम वोल्ट्स क्वेश्चन करवा दो, सभी तरीके के, शाउट करो। हाँ बिल्कुल, सभी तरीके के क्वेश्चन है, बिल्कुल सही एहसान ने बता दिया। Q is equals to N ही क्या है ये हमारा क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का। दूसरा फॉर्मूला क्या है, I is equals to Q by T। जो अपने पास करंट है that is charge per unit time है हमारे पास करंट। ठीक, क्लियर है सबको, क्लियर है। तीसरा बहुत ही प्यारा सा ओम्स लॉ नहीं है तीसरा, तीसरा है हमारे पास V is equals to W by Q। ये तीन फॉर्मूला आपके बेसिक फॉर्मूला में से आते हैं। हॉट्स वाले क्वेश्चन भी इंक्लूडेड है आशुतोष, टेंशन ना लो, सभी तरीके के क्वेश्चन है। 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इसीलिए करा रहे हैं। ठीक, नेक्स्ट फॉर्मूला कौन सा है अपने पास हमारा ओम्स लॉ। ओम्स लॉ क्या कहता है, V is equals to I R कहता है। इसी से तीन फॉर्मूला बन जाते हैं, कौन से, इधर उधर इधर उधर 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 करते जाओ और सारे सारे फॉर्मूला बनते जाएंगे। Hi Priyanshu, hi, good evening, good evening बेटा, गुड इवनिंग। भाई यूट्यूब वालों में कुछ भी जोश नहीं दिख रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। जल्दी यूट्यूब वाले सबको रिकमेंड तो कर दो, क्लास की क्लास स्टार्ट हो गई है। सिंबल्स का भी एक्सप्रेशन दे बेटा। Q मतलब चार्ज, N मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, E की वैल्यू हमें पता है 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb, I हमें पता है करंट, T हमें पता है टाइम, V हमें पता है वोल्टेज डिफरेंस, W पता है वर्क डन, Q पता है फिर से चार्ज, वोल्टेज, करंट और R for resistance. रेजिस्टेंस का ही एक और फॉर्मूला होता है रो एल बाय ए। ठीक है, नेक्स्ट कोई फॉर्मूला मिस तो नहीं हुआ है? हेलो हेलो बेटा, hello hello study lover, Ankit Kumar, Harsh, Priyanshu, जोश हाई है प्रियांशु का, विपिन, विजय ने तो आग लगा दी भाई। अब यूट्यूब पे लग रही है कि थोड़ी आग आ रही है। We are OP ma'am, we are OP. अब लग रहा है कि यूट्यूब पे थोड़ी आग आ रही है। दिवेश हाय बेटा, जल्दी से सिक्स्थ फॉर्मूला बता दो यार।
सिक्स्थ है यार आर इक्विवेलेंट का फॉर्मूला सीरीज के लिए होता है R one plus R two plus R three, जितने भी रेजिस्टेंस सीरीज में लगे हों। और पैरेलल के लिए seventh one, one upon R equivalent is equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, यानी कि जितने भी आर लगे होंगे। एट्थ, एट्थ कौन सा है हमारा? हीट का फॉर्मूला है I square R T, V square upon R T और आई वी टी। नाइन्थ, नाइन्थ है हमारा पावर का फॉर्मूला, आई वी भी लिख सकते हैं, वी स्क्वायर अपॉन आर भी लिख सकते हैं और आई स्क्वायर आर भी लिख सकते हैं। इसमें से कोई फॉर्मूला तो नहीं छूटा। Good evening Chetan, good evening Anu, good evening, hi hello ma'am, hello hello Zakir, Vipin, बिल्कुल सही, सादिक टोटल गेमिंग, साजिद, साजिद के पेपर आ रहे हैं, टोटल पेपर लिख लो अपने आगे गेमिंग की जगह। हाँ मोहम्मद साद ने मचा दिया अब आग। अरे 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 कोई दिक्कत नहीं है, चाहे वन बाय आर पी लिख लो चाहे one by R equivalent. Derivation आ सकता है, चांसेस हैं। थैंक यू। ओहो फैन, मेरे फैन आ गए हैं। कौन कौन है मेरा फैन? ठीक है ठीक है, अब मैं एक बार साइड हो रही हूँ सो दैट आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जो स्क्रीनशॉट नहीं ले सकता वो अपनी कॉपी में नोट कर लो, वरना मैं पीपीटी तो दे ही दूंगी। ठीक है, दो मिनट का टाइम है, जल्दी से सारे के सारे फॉर्मूलाज देख लो। किसी को कुछ दिखाई ना दे रहा हो तो वो भी बता देना। हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। सूर्यांश, पलक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हाँ, क्योंकि फॉर्मूला से ही तो सब कुछ आएगा यार। Thank you thank you thank you यार, लेकिन तारीफ करना बंद करो, पढ़ना शुरू करो। आशुतोष कुमार, हाय बेटा हाय। और कौन आया है? Chandni Kumari. Energy is equals to, अच्छा ठीक है यार, ये भी लिख लो, energy is equals to power into time. चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्ट करे हुए हम। आठ नंबर का फॉर्मूला बता दो बेटा, बत, आठ नंबर का बेटा ये हीट है, ये, ये फॉर्मूला है हीट प्रोड्यूस्ड का। हीट प्रोड्यूस के फॉर्मूला हमारे पास ये तीन होते हैं। इसका अगर डेरिवेशन करना है तो मैं क्या करूंगी यार, एक जो आपके पास अभी R R R R R series आएगी ना, उसमें मैं डेरिवेशन भी करा दूंगी, और डेरिवेशन के साथ साथ सभी फॉर्मूलाज में, जैसे इसमें भी डेरिवेशन इन्वॉल्व है, इसमें भी डेरिवेशन इन्वॉल्व है, इसमें भी और इसमें भी, और आते हैं इन चारों के डेरिवेशन, इन चारों के डेरिवेशन आते हैं। हाँ हाँ क्वेश्चन करा रही हूँ, शांत हो जाए। नोट्स कहाँ मिलेंगे? नोट्स ग्रुप पे मिलेंगे। ठीक, हाय आर्या। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का ट्राई कीजिए। दिख रहा होगा सभी को, जोश कम नहीं होना चाहिए, फटाफट आंसर आना चाहिए। Good evening Ruby, good evening Jyoti.
वर्क डन किसके इक्वल होता है? वर्क डन ये रहा बेटा, सॉरी मैं एक बार के लिए ये हटा रही हूँ। वर्क डन का ये है बेटा फॉर्मूला, वर्क डन हमारा, अरे ये क्या हो गया, अब फिर से ठीक करना पड़ेगा। वर्क डन हमारा V into Q के इक्वल होता है, या फिर हमारा वर्क डन हीट प्रोड्यूस के इक्वल भी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ हाँ, power is equals to work done upon time, ये तो सब बचपन में पढ़ते हो यार, इस चैप्टर का फॉर्मूला नहीं है ये, इस चैप्टर का ये फॉर्मूला नहीं है। सो, पहला क्वेश्चन ही आपका थोड़ा लेवल हाई दिखेगा, ऐसे कुछ बहुत सीधे सीधे क्वेश्चन नहीं लाई हूँ जो मैं पहले करा चुकी हूँ आप लोग को, बिल्कुल न्यू क्वेश्चंस है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं, टाइम कम है इसीलिए जल्दी जल्दी से हमें 20 न्यूमेरिकल पूरे करने हैं इतने से ही टाइम में। ठीक, hello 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 everyone, good evening आ रहा है, गुड इवनिंग गुड इवनिंग। बस बस बस, क्वेश्चन का आंसर कौन करेगा? हेलो निहारता सिंह, जल्दी से करो यार अटेम्प्ट, 2 सेकंड तो तुम्हें देने ही चाहिए मुझे। लाइव यहीं चल रहा है बेटा, और कहीं नहीं चल रहा है, यहीं चल रहा है। ठीक है, पहले देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। A wire of length 3 metre, area of cross section 1.7 into ten to the power minus six metre square metre square has resistance is equals to 3 into 10 is to power minus 2 ohm. What is the formula? पहले में पूछा है what is the formula for resistivity of wire and the unit of it. A part में आपसे क्या पूछा है? रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला पूछा है। रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला कैसे निकालेंगे? हमें याद है R is equals to rho L by A नाम का एक फॉर्मूला लिखा था। इसमें ये जो रो है यही रेजिस्टिविटी है, तो यहां से रो को एक साइड रख के बाकी सारी चीजें दूसरी साइड ले जाओ, आर ए बाय एल आ गया आपके पास फॉर्मूला। फॉर्मूला आ गया। क्रॉस सेक्शन का मतलब होता है अंकित, जैसे आपने ये वायर बनाई, ये जो क्रॉस सेक्शन जिससे हमारी चीजें एंटर होती हैं, क्रॉस सेक्शन क्या है? ये वाला एरिया जहां से हमारी चीज एंटर हो रही है, या फिर ये गोले वाला अगर सर्कुलर वायर है तो। I am good Shriyali, आप कैसे हो? मैम ब्लैक पेन से लिखिए आंसर प्लीज, कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ये लो, और बताओ। हाँ, यूनिट कौन बताएगा? यूनिट किसी ने नहीं बताई। हाँ बेटा प्लीज साजिद स्पैम मत करो, बाकी सारे किसी के नहीं दिखेंगे। मैम ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं देखा, तभी तो यार यहाँ पर तभी तो करा रहे हैं। हाँ, आशुतोष ने आंसर दे दिया है, नहीं किसी और ने भी दिया हुआ है, कंटिन्यूइंग आयुष ने भी दे दिया है। यूनिट क्या होगी? निकाल भी सकते हैं यूनिट, रेजिस्टेंस की ओम, एरिया की मीटर स्क्वायर, लेंथ की मीटर, एक मीटर से एक मीटर कटी तो हमारे पास यूनिट हो गई ओम मीटर, यूनिट आ गई।
करते हैं अब बी पार्ट। ब्लैक पेन से सबको क्लियर दिख रहा है? ओ वेल डन वेल डन। बस बस साजिद साजिद स्पैम नहीं करना। मैम मुझे समझ नहीं आ रहा है। उपासना बेटा हमने कुछ किया ही नहीं है, हमने सिर्फ फॉर्मूला लिखा है, सिर्फ फॉर्मूला लिखा है। ये हमारे पास फॉर्मूला होता है रेजिस्टेंस का, इसमें से रो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला पूछा है, तो रो को एक साइड रखा, बाकी सब चीजों को दूसरी साइड ले गए। ठीक है, good evening Kiara, good evening. ठीक, बी पार्ट करें, calculate the resistivity of wire. Resistivity का formula R A by L. Given क्या क्या है आपको? लेंथ गिवन है, एल है three metre, area, area of cross section 1.7 into ten to the power minus six metre square. Resistance भी गिवन है, रेजिस्टेंस भी गिवन है, रेजिस्टेंस की वैल्यू है three into ten to the power minus two ohm. सारी वैल्यूज पुट कर दूं तो क्या बन जाएगा? Resistance three into ten to power minus two, area one point seven into ten to power minus six divided by 3, so the answer is 1.7 into 10 raised to power minus 8 ohm meter. ठीक, आगे बढ़े। बोर्ड को ब्लैक कलर कर दूं? नहीं दिखाई दे रहा किसी को भी? किस किस को दिक्कत हो रही है? बिल्कुल सही चेतन, सबने बहुत अच्छा आंसर दिया है। आशुतोष, चेतन, नगमा गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। निहारिता, प्रिया, सबका आंसर बिल्कुल ठीक है। थोड़ा इजी क्वेश्चन था, हार्ड ले आऊं इससे? मैं देखती हूँ बेटा, पेन चेंज करके देखती हूँ। कंप्यूटर जी एक बार चेक कर लीजिए, दिख नहीं रहा क्या नहीं ये? सबको ब्लैक से दिख रहा था? अच्छे से दिख रहा है सबको ब्लैक से, या कलर चेंज करें? ठीक, चलिए कंप्यूटर जी ने थम्स अप दे दिया है, इसका मतलब हम आगे बढ़ सकते हैं। अब इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। Good evening Shivsiya, good evening Divesh. दिख रहा है, दिख रहा है, ठीक है ठीक है, मुझे तो क्लियर दिख रहा है, सबका पता नहीं। ठीक है, सबको क्लियर दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यार, 20 क्वेश्चन करने हैं, स्पीड स्पीड अब बढ़ानी पड़ेगी, अब हमें स्पीड बढ़ानी पड़ेगी वरना क्वेश्चंस नहीं होंगे। The given table below shows the resistivity of three material. तीन मटेरियल की रेजिस्टिविटी दी हुई है एक्स वाई जेड। पहले में बोला है कि arrange the sample in the increasing order of conductivity. अब सबको पता है कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी उतनी ज्यादा होती है जितनी ज्यादा जितनी कम रेजिस्टिविटी होती है। मतलब एक इनवर्स रिलेशनशिप है इन दोनों के बीच में। कैसे, इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं फटाफट विद इन वन मिनट। पहले लिख दो conductivity is inversely proportional to resistivity. Resistivity किसके इक्वल होती है यार? Resistivity is directly proportional to resistance, और रेजिस्टेंस जितना ज्यादा कंडक्टिविटी उतनी कम। यही तो कहते हैं इंसुलेटर का रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है, इसीलिए इंसुलेटर कंडक्ट नहीं कर सकते, और कंडक्टर का रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, इसीलिए वो कंडक्ट कर सकते हैं। तो सेम चीज आपके पास ये भी है कि यार कंडक्टिविटी और रेजिस्टिविटी का इनवर्स रिलेशनशिप होता है। बिल्कुल सही, किसने आंसर दिया है? Z Y X is the order. Order क्या होगा? ए का आंसर क्या होगा? ए का आंसर होगा ten minus six minus nine minus seventeen. तो जेड का सबसे ज्यादा है, सॉरी ये तो ज्यादा वाला हो गया ना, ज्यादा इंक्रीजिंग ऑर्डर करना है, इसका मतलब बेटा पहले सबसे कम लिखना पड़ेगा, पहले सबसे कम वाला लिखना पड़ेगा। आप बताओ कौन सी वैल्यू सबसे कम है, कौन सी वैल्यू? साजिद बेटा मत करो स्पैम। सबसे कम होगी आपकी वाई की, फिर उसके बाद, उसके बाद वाई के बाद एक्स की, फिर जेड की। क्लियर? क्लियर? ठीक। साजिद को अब टाइम आउट करने वाले हैं हम लोग, अगर अब उसने किया तो। नेक्स्ट चीज, which of these is the best best conductor? Best conductor कौन सा है? कोई दिक्कत नहीं है आद्या, कोई भी बात नहीं यार, सबसे गलती हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। विपिन कुमार, ज्योति, कौन सा है बेस्ट कंडक्टर? बेस्ट कंडक्टर वो होगा जिसकी रेजिस्टिविटी सबसे सबसे ज्यादा होगी। जितनी ज्यादा रेजिस्टिविटी उतना कम अच्छा कंडक्टर, जिसकी सबसे कम रेजिस्टिविटी होगी। सो आंसर इज वाई, जिसकी सबसे कम रेजिस्टिविटी होगी, क्योंकि इनवर्स रिलेशनशिप है। एंड सबसे बेस्ट इंसुलेटर कौन सा होगा? सबसे ज्यादा रेजिस्टिविटी वाला। सबसे ज्यादा रेजिस्टिविटी किसकी है? सबसे ज्यादा रेजिस्टिविटी किसकी है? कोई बोल नहीं रहा, देखो किसी ने भी ये आंसर सही नहीं बताया है, कोई ध्यान नहीं दे रहा ना कि मैम गलत कर रहे हो। Z is the best insulator. बेटा देखो इनवर्स रिलेशनशिप है, जितनी ज्यादा रेजिस्टिविटी उतना कम अच्छा कंडक्टर।
क्योंकि इनवर्स रिलेशनशिप है, जितना ज्यादा रेजिस्टिविटी उतना कम अच्छा कंडक्टर, और जितनी कम रेजिस्टिविटी उतना ही अच्छा कंडक्टर। तो जिसका कंडक्टर बेस्ट बताना है तो जिसकी सबसे कम रेजिस्टिविटी होगी वो बताना पड़ेगा। ये है टेन टू द पावर नाइन। अब नंबर लाइन देखो, ये है आपका जीरो, सबसे पहले आएगा ten to the power minus six, फिर आएगा ten to the power minus seventeen, फिर आएगा आपके पास टेन टू द पावर, अरे नहीं नहीं नहीं, फिर उल्टा कर दिया, फिर आएगा टेन टू द पावर नाइन, फिर आएगा ten to the power minus seventeen. तो सबसे कम किसकी होगी? Ten to the power minus seventeen वाले की। तो Z is the best conductor. और इंसुलेटर कौन होगा? इंसुलेटर होगा जिसकी सबसे ज्यादा रेजिस्टिविटी होगी। ये पावर सबने ध्यान नहीं दिया, मेरे को लगता है नेगेटिव में है, पावर नेगेटिव में है। हाय पिंकी, उपासना को रिपीट करना है, रिपीट कर देते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर से देख लेते हैं फटाफट से कि कंडक्टिविटी और रेजिस्टिविटी में इनवर्स रिलेशनशिप है। तो बेस्ट कंडक्टर पूछा है तो जिसकी रेजिस्टिविटी सबसे कम होगी वो उतना अच्छा कंडक्टर होगा। और सबसे कम रेजिस्टिविटी किसकी है? Ten to the power minus seventeen. Minus seventeen का मतलब क्या है? माइनस सेवनटीन का मतलब है कि उतनी पावर डिवीजन में, मतलब 18 divided by ten to the power seventeen, ये 11.1 divided by ten to the power six और 3 into ten to the power nine. तो पावर डिनोमिनेटर जितना बड़ा क्वांटिटी उतनी कम, ये क्वांटिटी उतनी कम, उतना अच्छा कंडक्टर दे देंगे। ठीक, हेलो वैष्णव, हेलो बेटा, कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल लेते हैं फटाफट से। इंसुलेटर तो समझ में ही आ गया होगा, इंसुलेटर का डायरेक्ट रिलेशनशिप है कि जितना ज्यादा अच्छा रेजिस्टेंस उतना ज्यादा अच्छा इंसुलेटर। तो सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस इसका है क्योंकि इसकी पावर माइनस में, इसकी पावर माइनस में सबसे कम है। मैं माइनस का प्लस, माइनस का नाइन प्लस के सिक्स से कैसे बड़ा है बेटा? ये सारी चीजें माइनस में है, ये देखो ये सब माइनस में दिया हुआ है, ये टेन कर लो इसको, ये सब माइनस में दिया हुआ है, minus nine, minus six, minus seventeen. Ma'am जिसकी रेजिस्टिविटी कम उसका रेजिस्टेंस कम तो कंडक्टिविटी ज्यादा। हाँ बिल्कुल सही ऑर्डर। सो मैम कंडक्टिविटी का ऑर्डर जेड, बिल्कुल सही कहा आशुतोष ने। ठीक, हाय खुशी बेटा, हाय, हेलो हेलो हेलो, कोई भी स्पैम नहीं करो यार प्लीज मत करो। विनोद प्रजापति हाय बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन यार, जल्दी जल्दी बीस क्वेश्चन करने हैं। There are M resistor each of resistance R. ठीक, उसके बाद अरे अरे ये क्या हो गया, हाँ ये रहा।
ऑर्डर उल्टा लिखा है मैंने, देख लेते हैं। Arrange the sample in increasing order of conductivity. Increasing order of conductivity मतलब decreasing order of resisting, decreasing order of resistance. तो मतलब सबसे ज्यादा कम सबसे कम, सबसे ज्यादा y की है, उससे कम x की है और सबसे कम z की है। सही लिखा है आशुतोष, एक बार आप देख लीजिए, अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आता तो मैं बता देती हूँ। सबकी बैटरी कमजोर हो गई है अभी से, कैसे हो गई यार, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे? नेक्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं। Thank you so much Anubhav Abhinav Srivastava, पर बेटा स्पैम नहीं करना। Thank you Vinod, thank you so much. Hi Neha Singh, hi बेटा, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके पास एम रेजिस्टर है, नंबर ऑफ रेजिस्टर कितने हैं? एम, सबकी वैल्यू कितनी है? आर है। पहले वो सारे सीरीज में कनेक्ट होते हैं and the and equivalent resistance is X. X की वैल्यू क्या है? सीरीज के इक्विवेलेंट के रेजिस्टेंस के बराबर है, तो R plus R plus R कितनी बार प्लस R? M times. ठीक है, M टाइम्स आपने इस R को ऐड करना है, तो आंसर कितना हो जाएगा? M R। ये X क्या है? सीरीज इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, सीरीज का equivalent resistance. Now they are connected in parallel and equivalent is Y. अब इनको पैरेलल में कनेक्ट कर देना है, तो पैरेलल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा? कितना होगा? One by R plus one by R plus one by R, और ये भी m टाइम्स। और ये किसकी वैल्यू होगी? क्योंकि इसका आंसर y है तो ये होगी वन बाय वाई की value. So one by I Y will be equals to M upon R, या फिर y is equals to R by M. ये हो गई y की वैल्यू, ये हो गई x की वैल्यू। अब पूछा क्या है, क्या पूछा है? R is to power two is to one होगा रेशियो। क्या कोई हरियाणा से है? मैं हूं ज्योति, मैं हूं हरियाणा से, बोलो। अरे आ गई कुमकुम और आर्यन की लव स्टोरी स्टार्ट हो चुकी है। विशाल एम स्क्वायर वन, हाँ आर स्क्वायर में आशुतोष वैल्यू आपने निकाली है, लेकिन हम देख लेते हैं answer. What is the ratio of X and Y? Ratio का मतलब एक्स और वाई को डिवाइड करना है। एक्स की वैल्यू है M R divided by Y की वैल्यू है आर बाय एम, यही है वाई की वैल्यू।
फिर किसी को कंफ्यूजन ना हो जाए। आर बाय एम, ये ऊपर जाएगा एम स्क्वायर, ये आर से R cancel, X by Y की वैल्यू हो गई एम स्क्वायर, तो रेशियो कितना हो गया M square is to one. Ashutosh क्या गलती करी है, क्या गलती करी है आशुतोष ने? बिल्कुल सही, सबका आंसर विपिन का, विशाल का। यार ये अच्छी चीज चल रही है, ऐप वाले और यूट्यूब वालों की बराबर की टक्कर चल रही है, बराबर की। रोहतक से है ज्योति, बढ़िया बात है, गई हूं मैं दो तीन बार। सुमित नहीं सुमिति, हाँ यार सुमिति है। मैम फॉर्मूला में रिलेशन फाइंड करने में दिक्कत होती है। अंकित मुझे एक एग्जाम्पल दो किसमें दिक्कत होती है। रोहन को रिपीट करना है, रिपीट करना है बेटा। पहले तो सारे के सारे आपको दिए हुए एम नंबर ऑफ रेजिस्टेंस है और सबकी वैल्यू आर है, ठीक है। एम बाई आर कैसे आएगा अभी बताती हूँ, ठीक है। आपने पहले उन्हें सीरीज में कनेक्ट किया तो मैंने R R R R R R M times add कर दिया, M times R R R लिखेंगे तो ये हो जाएगा एम आर। दूसरा पैरेलल में कनेक्ट किया, उसकी वैल्यू होती है one by Y is equals to one by R, one by R, one by R, one by R, ठीक। अब किसी को दिक्कत है कि मैम मैंने इसको एम बाई आर कैसे लिख दिया, अब मुझे बताओ कि मुझे one by R, one by R, one by R तीन बार ऐड करना है, तो वन प्लस, क्योंकि बेस सेम है तो मैं इसको थ्री बाई आर लिख सकती हूँ। इसी तरीके से तीन की जगह अगर मैं पांच बार वन बाई आर कर दूं तो पांच बार वन बाई आर कर देती हूँ, तो ये हो जाएगा फाइव बाई आर. तो इसी तरीके से मैंने जब मैंने उसे एम टाइम्स ऐड किया है तो मैंने इसकी वैल्यू क्या लिख दी है, एम टाइम्स ऐड करने के बाद मैंने वैल्यू लिख दी है M by R. M by R लिखने के बाद मैंने इसको रेसिप्रोकल कर दिया और वाई की वैल्यू निकाल दी। ठीक ठीक आशुतोष, डोंट स्पैम अंकित, खुशी कोई भी प्लीज नहीं करेगा। आ गया बेटा, आ गया, ये आ गया, कैरी मिनाटी आ गया अब तो। अंकित नहीं, स्पैम नहीं, स्पैम नहीं। हेलो नेहा, ठीक आशुतोष। इसके बाद रेशियो ले लिया, डिवाइड कर दिया तो रेशियो का आंसर आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन है, कई बार किया हुआ है। चार रेजिस्टेंस है ए बी सी डी, चार ओम, आठ ओम, बारह ओम, चौबीस ओम का पूछा हुआ है। लोवेस्ट रेजिस्टेंस और हाईएस्ट रेजिस्टेंस बताना है। अब आपको पता है चाहे कितने भी रेजिस्टेंस हो, लोवेस्ट रेजिस्टेंस अगर ऑब्टेन करना है तो उन सबको पैरेलल में कनेक्ट कर दो, और अगर हाईएस्ट रेजिस्टेंस करना है तो उन सबको सीरीज में कर दो। मतलब अगर आपको फर्स्ट का आंसर निकालना है जिसमें लोवेस्ट करना है तो आपको इन सबको सीरीज में पैरेलल में ऐड करना पड़ेगा। One by four plus one by eight plus one by twelve plus one by twenty four. अब जिसको नहीं पता कि पैरेलल में क्यों कनेक्ट करके आता है उसको मेरी क्लास देखनी पड़ेगी, या तो पुरानी या आर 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 सीरीज वाली।
ठीक, 24 एलसीएम 6 3 2 1, आंसर कितना आ गया? 9 10 11 12, 12 बाई 24, ये आएगा one by one by R equivalent की वैल्यू। तो हमारी आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी 24 बाई 12 यानी कि 2 ओम। पहले का आंसर 2 ओम। अब हाईएस्ट पूछा है, हाईएस्ट किसमें निकलेगा? सीरीज में। चारों को सीरीज में ऐड कर दो, 4 प्लस 8 प्लस 12 प्लस 24, आंसर बता दो। आंसर ओके, हाई जे ई ए 146 और बहुत बड़ा नाम है। हाईएस्ट बिल्कुल सही विशाल विपिन 48 ओम। ये तो सबको क्लियर हो गया होगा, ये याद करना है, इसमें कोई भी आपको छूट नहीं मिलेगी। हमेशा याद कर लेना, जब भी कितने भी नंबर ऑफ रेजिस्टेंस हो, कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितने रेजिस्टेंस हैं, बस जितने भी रेजिस्टेंस हो सबको सीरीज में ऐड करने से वो हाईएस्ट देता है और किसमें पैरेलल में ऐड करने से वो लोवेस्ट वैल्यू देते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? मुझे YouTube वाले जितने देख, देखो मेरे को अब तो, अब तक तो मुझे ऐप वालों में बहुत जोश दिख रहा है। YouTube वालों तुम्हारी इज्जत तुम्हारे हाथ में है, जल्दी जल्दी आंसर करो। वैसे तो काफी बच्चे बहुत अच्छा, चांदनी, सविता, साहिल, विपिन, विपुल, जयकुमार, सन्नी, सब लोग बहुत अच्छे अच्छे आंसर कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ऐप वाले 1-2% आ गए हैं। तो मैं देखती हूँ यार तुम दोनों में से कौन जीतता है आज। ठीक, गलत है मैम, क्या गलत है अविनाश सिंह, क्या गलत है? ठीक, next, 3 resistors are connected in a parallel with the battery of 6 volt. सबसे पहले आपको करंट की वैल्यू निकालनी है। पैरेलल में लगे हुए हैं तीनों रेजिस्टेंस, तो तीन रेजिस्टेंस बना लेती हूँ, 1 2 और एक तीसरा जो आपकी बैटरी कितनी, 6 वोल्ट की बैटरी से जुड़े हुए हैं। 6 वोल्ट की बैटरी, 5 ओम, 10 ओम और 30 ओम। करंट निकालना है। सबसे पहले पैरेलल का R equivalent 1/5 plus 1/10 plus 1/30। अब इसमें तो किसी को दिक्कत नहीं होगी कि मैम पैरेलल क्यों निकाला, क्योंकि बोला ही गया है, बोला ही है, मैंने खुद कुछ नहीं करा, बोला है। ये बहुत बढ़िया बात है यार, ये सारे आंसर दिए जा रहे हैं। देखो YouTube पे अब तक किसी का आंसर नहीं आया है, लेकिन ऐप पे 1 2 3 4 5 बच्चों का आंसर आ गया है। YouTube वाले जाग जाओ, जाग जाओ, जल्दी से जाग जाओ। ठीक, अरे फिर से यही हो जाता है इसमें। चलो 6 Six plus three plus one, ये हो गया ten by thirty. R equivalent की वैल्यू आ गई thirty by ten, that is three ohm. तो करंट निकालने के लिए पहला I is equals to V upon R, V की वैल्यू सिक्स, आर इक्विवेलेंट की थ्री, तो आपके पास आंसर आ जाएगा टू एम्पियर। पहले का answer two ampere. The value of current through each resistor, सब पैरेलल में है तो सबको वोल्टेज सिक्स मिलेगी, आर इतना ही है, तो मैं इसको बोल देती हूँ R one, R two, R three. So I one current होगा, I one current होगा V upon R one, V की वैल्यू सिक्स, आर वन की वैल्यू फाइव। आई टू होगा V upon R two, V की वैल्यू अगेन सिक्स, आर टू की वैल्यू टेन। आई थ्री होगा V upon R three is equals to six फिर से, और आर थ्री की वैल्यू थर्टी। इन तीनों को सॉल्व करके आंसर कौन बताएगा? Three two three two three two चल रहा है। हाँ हाँ ठीक ठीक ठीक, बहुत ही बढ़िया। आंसर कौन बताएगा? वन पॉइंट पांच दूनी दस, टू पॉइंट सिक्स एम्पियर, एम्पियर कहीं भी एम्पियर लगाना मत भूलना। और ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा? जीरो पॉइंट, सॉरी ये थ्री होगा, जीरो पॉइंट टू एम्पियर आ गया। Total current in the circuit, total current in the circuit. अच्छा पहले में पूछा था वैल्यू ऑफ करंट अक्रॉस, ये है टोटल करंट, ये पहले का आंसर नहीं है, ये तीसरे का आंसर है। ये है टोटल करंट आपका। और पहले में आपसे पूछा गया था सबके अक्रॉस करंट की वैल्यू, दूसरे में potential difference across each resistor पूछा गया। अब दूसरे का आंसर बताओ, दूसरे का आंसर कौन बताएगा कि potential difference through each of the resistor क्या होगी value potential difference across each of the resistor. हर एक रेजिस्टर के अक्रॉस आपको पूरी की पूरी छह वोल्ट की बैटरी ही मिलेगी, क्योंकि पैरेलल में आपके पास तीनों में सेम होता है। क्या होता है? तीनों में वोल्टेज डिफरेंस की वैल्यू सेम होती है, तो तीनों के across six volt. Is it clear? ये टू एम्पियर इसका आंसर है।
Effective resistance of the circuit, effective resistance of the circuit यही है 3 ओम। ठीक, बिल्कुल सही, 6 वोल्ट। रोहन का आंसर सही है, एहसान में भी सही है, कुशिका बुधराजा का भी सही है, सविता का भी सही है, Vishal, Sakshi, it's me Anshika, Suraj, super, अरे वाह, वीनू, एलिना, सूरज, फिर से विशाल, चांदनी, भाई अब मैं नाम और नहीं ले रही, सबके सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। तो हम चल रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये टोटल करंट आपका यही है, मैंने बता दिया है, इस क्वेश्चन के सारे पार्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हुए ये रहा next question. An electric bulb draws a current of 0.8 ampere and works on 250 volt on average 8 hours a day. Sorry, power निकालनी है। गिवन क्या क्या है? गिवन है आपके पास कि करंट दिया हुआ है 0.8 एम्पियर, ये 0.8 एम्पियर है, एंड वर्क्स ऑन 250 वोल्ट। ठीक भाई, एवरेज एक दिन में, वन डे में कितना चलता है? 8 आवर्स। ठीक, पहला है आपके पास पावर निकालनी है। पावर का सीधा सीधा formula I into V, I दिया हुआ है 0.8 इंटू ढाई सौ, आंसर आ जाना चाहिए, किसी का भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Answer would be 0.2 kilo watt. कितना बनेगा? 200 बनेगा, 200 आंसर आएगा, वॉट में आंसर आएगा, वॉट को किलो वॉट में चेंज करोगे तो ये आ जाएगा। ठीक, हाँ हाँ ठीक ठीक। हाय हाय आर्यन, कुमकुम मिस कर रही थी आपको, कहाँ थे आप बेटा? पॉइंट एट है, पॉइंट एट है, ये लग रहा छोटा सा पॉइंट, आप 8 लेके भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत ही आंसर चेंज होगा। ठीक है, थैंक यू थैंक यू। उसके बाद आपके पास बी पार्ट है कि if the electric distribution company charges पांच रुपए सिक्स किलो वाट आवर के लिए, सिक्स किलो वाट आवर के लिए आपके पास पांच रुपए चार्ज कर रही है, तो what is the monthly bill for sixty days? Sixty days का बिल कितना आएगा? सबसे पहले ये जो किलोवाट है इसको पहले किलोवाट आवर में चेंज कर लो, मतलब किसमें चार्ज आता है, बिल किसमें आता है। मंथली बिल का मतलब क्या है? मंथली बिल आता है आपका यूनिट्स के हिसाब से। यूनिट्स का मतलब क्या है, एक किलोवाट आवर होती है आपकी एक यूनिट के हिसाब से, और आपको छह किलोवाट आवर के पैसे दिए हुए हैं और साठ दिन का बिल पूछा हुआ है।
तो सबसे पहले एक काम करते हैं, एक काम करते हैं कि सबसे पहले जो हमने ये आंसर निकाला है इसको किलोवाट आवर में कर लेते हैं, मतलब एनर्जी निकाल लेते हैं, पावर इनटू टाइम। पावर दी है पॉइंट टू किलोवाट, टाइम कितना दिया है? टाइम दिया है आठ घंटे, आठ घंटे का टाइम है एट आवर्स। इन दोनों को बता दो, एट आवर्स दिया है, पावर दी है, एट आवर्स अ डे, एक दिन में आठ घंटे चलता है। हाय ड्रीम गर्ल, नहीं बेटा मैं कैसे भूली हूँ आपको, बिल्कुल नहीं भूली, ड्रीम गर्ल को कैसे भूल सकते हैं, बहुत दिनों बाद दिखे हो आज आप क्लास में। Sixteen hundred, sixteen thousand kilowatt hour, किसी से आंसर नहीं निकल रहा। चार सौ रुपए कॉस्ट, चार सौ रुपए नहीं, गलत गलत, बिल्कुल गलत। आपको किलोवाट आवर का आंसर निकाला है, आपने पावर का आंसर निकाल लिया, एम्पियर इनटू वोल्ट, पावर निकल गई। अब आपने एनर्जी निकल दी, एनर्जी किससे निकालते हो आप? पावर इनटू टाइम से निकालते हो, ठीक है। पावर इनटू टाइम कितना हो गया? 1.6 किलोवाट आवर, 1.6 किलोवाट आवर। लेकिन इसमें एक चीज मिसिंग है, एक चीज मिसिंग है। अच्छा, प्रिया कुमारी पांडे की क्लासमेट है ड्रीम गर्ल, बहुत अच्छी बात है ये तो। और क्या चाहिए, और क्या चाहिए बताओ। ठीक, एनर्जी आ गई। अब आपके पास छह किलोवाट आवर के रुपए दिए हुए हैं, कितने? पांच रुपए। एक किलोवाट आवर के निकाल सकते हो कितने? छह, पांच बटे छह। यही करते हैं यूनिटरी मेथड, यूनिटरी मेथड यही होता है, पांच बटे छह। इसमें किसी को दिक्कत है? अब बताओ, अब कोई दिक्कत है? आप कहोगे मैम ने ये क्या कर दिया। कैलकुलेशन करनी बाकी है, वो कर लोगे?
यार तुम्हारे जवाब क्यों नहीं आ रहे, मुझे इतनी शांति क्यों दिखाई दे रही है, कोई बता ही नहीं पा रहा। कॉपी पे सॉल्व किए हैं, पिक सेंड करते हैं। चार सौ रुपए आएगा, कैसे आएगा आप ये तो बताओ। पावर टू किलोवाट कैसे आ रही है? अच्छा आपने एट के हिसाब से लगाया है, चार सौ रुपए ही आएगा। चलो ठीक है ठीक है ठीक है, एक काम करते हैं, तुम एक बार जल्दी से इस क्वेश्चन को आराम से सोचो क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको डिस्कस करेंगे हम, बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इस क्वेश्चन को आपको आराम से सोचना है, होमवर्क है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं कम्युनिटी पोस्ट में डलवाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं इस क्लास में भी कराऊंगी। बिल्कुल सही आशुतोष ने सिक्सटी डेज, अब आइए बात यार, यही तो मैं कह रही हूँ, तुम लोग छोटी छोटी डिटेल्स मिस करते हो क्योंकि उसने मंथली बिल सिक्सटी डेज का पूछा है। सिक्सटी डेज का भी तो टाइम लगाओगे ना आप, इधर सिक्सटी डेज भी तो मल्टीप्लाई करोगे। एक दिन में, एक दिन में तो आठ घंटे चलता है, लेकिन एनर्जी तो आपको सिक्सटी डेज की निकालनी है क्योंकि मंथली बिल तो आपका सिक्सटी डेज का है, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सिक्सटी मल्टीप्लाई करके क्या आएगा आंसर, नाइन्टी सिक्स किलोवाट आवर। तो अब आपके पास छह का छह किलोवाट आवर का आंसर है पांच रुपए, एक किलोवाट का आर का आ जाएगा पांच बटे छह यूनिटरी मेथड से, और अब आपके पास नाइन्टी सिक्स किलोवाट आवर का आंसर क्या आ जाएगा, five into divided by six into ninety six, कितना आ गया एट्टी रुपीज। ठीक Ashutosh, well done well done well done. आठ सौ रुपए। विपिन आप जो आंसर निकाल रहे हो वो एट एम्पियर से निकाल रहे हो, यहां पर बहुत छोटा सा डॉट लग रहा है जो आप लोग को नहीं दिख रहा है लेकिन मुझे दिख रहा है। अगर आप आठ एम्पियर से आंसर निकालते हो तो आठ सौ रुपए इज अ करेक्ट आंसर, लेकिन अगर पॉइंट एट से निकालते हो तो ये आएगा अस्सी रुपए। आशुतोष दो सौ रुपए नहीं आएगा, अस्सी रुपए आएगा, एक बार कैलकुलेट करके देख लेना। दोबारा फटाफट से इस क्वेश्चन को देखते हैं। करंट दिया था, वोल्टेज दी थी, पावर निकाल ली। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में सबको दिक्कत होगी कि छह किलोवाट के पांच रुपए दिया है और मंथली बिल पूछा है साठ दिन का। हमें एक दिन में आठ घंटे चलती है तो साठ दिन में, एक दिन में अगर आठ घंटे चलती है तो साठ दिन में कितनी चलेगी, आठ इंटू साठ, तो टाइम कितना हो गया आठ इंटू साठ। हमें एनर्जी निकालने के लिए पावर इंटू टाइम करना था, पावर तो पॉइंट टू किलोवाट हो गई, जो टाइम है उसमें मैंने आठ इंटू साठ कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर आ गया नाइन्टी सिक्स किलोवाट आवर। ठीक, उसके बाद आपको दिया है छह किलोवाट आवर के पांच रुपए, अब यूनिटरी मेथड लगा दो। यूनिटरी मेथड सबसे ज्यादा आसान और प्यारा मेथड। एक किलोवाट का पांच बटे छह, नाइन्टी सिक्स किलोवाट आवर का नाइन्टी सिक्स मल्टीप्लाई कर दो, आठ अस्सी रुपए आंसर आ जाएगा। मैं ठीक हूँ, ट्रूथ ऑफ लाइफ, आप कैसे हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से जल्दी से करें। इस क्वेश्चन को थोड़ा देखो, समझो, समझने की कोशिश करो। क्या है? Electric motor takes 5 ampere from the 220 volt line, determine the power of the motor and energy of the motor in 2 hour. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, किसी को कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। Thank you so much, thank you, thank you dream girl. बस बस ज्यादा ज्यादा तारीफ नहीं, फिर पढ़ाई नहीं हो पाएगी। ज्यादा तारीफ कर दोगे तो पढ़ाई कैसे हो जाएगी फिर, है ना? किस किस का 12 हो गया? ठीक, फटाफट से क्वेश्चन करते हैं। गिवन क्या क्या है? सबसे पहले हर एक क्वेश्चन में गिवन लिखना ही लिखना है। करंट की वैल्यू दी हुई है 5 एम्पियर आई, आपके पास वोल्टेज की दी है कितनी? 220 वोल्ट। पावर डिटरमाइन करनी है, पावर के लिए आईवी फॉर्मूला, पहली स्लाइड दिखाऊं या याद है ये फॉर्मूला? ये फॉर्मूला सबको याद ही होगा यार, अब पहली स्लाइड क्या दिखा देती हूँ। चलो चलो रुक जाओ, ये रहा पावर का आईवी फॉर्मूला। ठीक, पावर की फटाफट से कैलकुलेशन कर लेते हैं। 220 वोल्ट इंटू 5 एम्पियर, कितना आंसर आ गया? 1100 वॉट. पावर की यूनिट वॉट. यूनिट याद रखनी है वरना एक नंबर पूरा कट जाएगा, कोई फायदा नहीं होगा इतनी मेहनत करने का, कैलकुलेशन करने का। सीधे में नेक्स्ट क्वेश्चन में सिंपल एनर्जी पूछी है। एनर्जी होती है पावर इंटू टाइम। पावर है हमारे पास 1100, टाइम है हमारे पास 2 आवर, तो हम वॉट आवर में ही आंसर निकाल देते हैं 2200 वॉट आवर। अगर आपको यूनिट चेंज करने के लिए निकालना है, सेकंड में चेंज करके निकालना है, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। किलो जूल में भी निकाल सकते हो, वॉट आवर में भी निकाल सकते हो। मैं ऐसे ही छोड़ रही हूं, यूनिट चेंज करनी पड़ेगी, सभी को यूनिट चेंज करनी पड़ेगी। जूल में करना है तो 1.6 point six into ten power minus nineteen से मल्टीप्लाई कर देना, आपके पास जूल में आंसर आ जाएगा। वॉट से जूल में करने के लिए 1.6 point six into ten power minus nineteen, उसके बाद जूल और सेकंड में चेंज करने के लिए इसको 60 से मल्टीप्लाई कर देना और आंसर निकाल देना। यूनिट चेंज करनी जरूरी है, इस यूनिट में आंसर नहीं लिख सकते। हाँ, किलोवाट आवर में आंसर लिख सकते हो, जैसे कि चेतन ने बिल्कुल सही लिखा, इसको 1.1 किलोवाट आवर कर दो और इसको कितना करोगे 2.2 किलोवाट आवर। अगर क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो किलोवाट आवर में कर सकते हो। नेक्स्ट क्या हुआ? No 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 no, ये क्या हो गया?
अरे ये तो सबसे इजी क्वेश्चन है, मोस्ट इजी। हर एक पहला, पहली क्लास अगर इलेक्ट्रिसिटी की डाउटनट की लोगे तो ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, क्योंकि हमारे पहले फॉर्मूला से रिलेटेड है। ये पहला फॉर्मूला कौन सा है? क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का Q is equals to N E। ठीक, क्या कह रहा है formula? The charge possessed by an electron is 1.6 into 10 to power minus 19 coulomb. Find the number of electron that will flow per second to constitute a current of 1 ampere. एक एम्पियर का करंट में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या निकालना है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है एक कुलम और एक एम्पियर करंट में। एक एम्पियर करंट का मतलब क्या है? और पर सेकंड भी बोला है। Current is equals to Q by T है, ये एक एम्पियर है, Q डिवाइडेड बाय टाइम कितना है? एक सेकंड है, तो Q कितना आ गया? वन कुलम। तो एक एम्पियर करंट में या एक कुलम में निकाल लूं, बात एक ही है। चार्ज आ गया one coulomb, Q is equals to one coulomb, E की वैल्यू 1.6 into ten raise to power minus nineteen coulomb. पूछना मत मैम ये कहां से लिख दिया, पूछो कौन पूछेगा कि ये कहां से लिख दिया, जल्दी बताओ, कोई नहीं पूछेगा। याद करना है इसको, लर्न करना है। Answer simple, N is equals to, इधर से N is equals to Q by E बन जाएगा, Q by E one coulomb divided by 1.6 into ten power minus nineteen coulomb. एहसान ने आंसर बता ही दिया है कैलकुलेट करके, क्या six point two five into ten raise to the power eighteen. कुछ भी यूनिट नहीं आएगी क्योंकि कुलम से कुलम कैंसिल, क्योंकि ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। ठीक, हाय रंधावा, रंधावा बिल्कुल सही। 625 सविता, ना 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 आंसर गलत है। बढ़िया हाल है निशांत, आप बताइए। अच्छा ऐसा क्वेश्चन आपने सुबह ही किया था, ये तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, ये सबने कराया होगा। थैंक यू, वेलकम प्रशांत, पढ़ाई भी कर लो। मैम ये चार्ज की वैल्यू कहां से आई? ये देखो ना, I is equals to Q by T, I दिया है वन एम्पियर, आपको चार्ज दिया है कि पर सेकंड फ्लो कर रहा है, वैल्यूज पुट कर दी, Q की वैल्यू निकाल दी वन कूलम। ठीक है ma'am, why flux follow irregular path, ये फ्लक्स का चैप्टर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन करो, इतने बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट भी देख लेते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी करने पड़ेंगे। अ वायर, ये 18 नंबर नहीं है। A wire of resistance R cut into 5 equal pieces. These pieces are connected in parallel and equivalent resistance to the combination are R dash. क्या है? R है आपके पास, इसको पांच इक्वल पीस में काट दिया, मतलब हर एक इक्वल पीस की वैल्यू R by five, आर बाय फाइव, क्योंकि इक्वल पीसेस है, इक्वल पीसेस है तो सबकी वैल्यू सेम होगी, और पाँच पीस है तो पाँचों की value R divided by five, R divided by five होगी। इन पाँचों को पैरेलल में कनेक्ट कर दिया कुछ इस तरीके से। सो पैरेलल का वन बाय आर इक्विवेलेंट लिखोगे तो one by R upon five plus one by R upon five plus one upon R upon five plus one upon R by five plus कितने हो गए चार, एक पांच बचा है। या फिर ये हो जाएगा पांच बटे आर प्लस पांच बटे आर प्लस पांच बटे R plus five by R plus five by R. कितने हो गए? ये हो गए पच्चीस बटे R, one by R equivalent की वैल्यू। या फिर इसकी वैल्यू आर डैश गिवन है तो मैं आर इक्विवेलेंट ना लगा के इसको आर डैश ही लिख देती हूँ। बोला गया है ना न्यू कॉम्बिनेशन को आर डैश, तो आर डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी? आर बाय ट्वेंटी फाइव। निकालना क्या है ratio? R by R dash, R divided by R dash, R की वैल्यू आर, आर डैश की value R divided by twenty five, twenty five ऊपर जाएगा, आर से आर कैंसिल, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा रेशियो की वैल्यू। ठीक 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 है भाई, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत? लिखा हुआ है तन्वी की पैरेलल में जोड़ना है, ये लिख रहा इन पैरेलल, क्वेश्चन में ही गिवन है, गिवन होता है मोस्टली, इतना इजी क्वेश्चन देते नहीं है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब मुझे ऐप वालों में कम दिख रही है, अब यूट्यूब वालों ने आग मचा दी है। ये ऐप पे मुझे थोड़ी फिक्की फिक्की जनता लग रही है कि हाँ भाई लग रहा है कि सिर्फ थम्स अप आ रहे हैं, आंसर नहीं आ रहे ऐप वालों के। Factors on which a conductor of resistance depend, Harmeet का क्वेश्चन है कि फैक्टर बता दो मैडम कि किसी कंडक्टर की कौन कौन से फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तीन फैक्टर होते हैं, इस क्वेश्चन को इतने आंसर कर दो। रेजिस्टेंस के तीन फैक्टर होते हैं किसी भी कंडक्टर के, कौन कौन से? पहला है आपके पास लेंथ, दूसरा है मटेरियल, तीसरा एरिया। ये तीन होते हैं क्योंकि फॉर्मूला होता है R is equals to rho L by A. एक और होता है चौथा, दैट इज टेम्परेचर। पूछे तो लिखा ना, ना पूछे तो तीन भी काफी है, लेकिन चार लिखते हो तो इम्प्रेस सा हो जाता है, अरे वाह हर एक बच्चे ने एक ही आंसर दिया है बी। यार तुम तो सब पढ़ के बैठे हो, क्या जरूरत है तुम्हें? नेचर ऑफ मटेरियल, मटेरियल या फिर नेचर ऑफ मटेरियल सब आता है यार तुम्हें तो, बिल्कुल सही ऑप्शन भी करेक्ट है। ये भी एक फॉर्मूला होता है, ये भी एक फॉर्मूला होता है, ये भी एक फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, An electric bulb is rated 220 volt and 100 watt. अब किसी की, किसी को नहीं पता, देख लो, अच्छा देख लो ये क्वेश्चन देख लो। किसी को अगर ये क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा तो ये रेटेड का मतलब क्या है? पूछोगे मैडम रेटेड मतलब बताओ पहले। अरे भाड़ में जाए रेटेड, सबसे पहले यूनिट देख लो यार, यूनिट क्या दी हुई है, यूनिट देख लो और कुछ मैटर ही नहीं करता। यूनिट दी हुई है वोल्ट, मतलब वोल्टेज दी हुई है 220 वोल्ट, 100 वॉट आपके पास वॉट है, वॉट किसकी यूनिट होती है? पावर की, तो 100 वॉट। ठीक, अब बोल रहा है कि पावर बताओ जब इसको तुमने 110 वोल्ट की, अब वोल्टेज 110 वोल्ट है तो पावर बताओ। ये दो केस है। अब आपके पास किसी भी बल्ब का, किसी भी बल्ब का रेजिस्टेंस तो फिक्स होगा। रेजिस्टेंस फिक्स क्यों होगा? रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड करता है? रेजिस्टेंस डिपेंड करता है रो एल बाय ए। ना रो चेंज होगा, ना लेंथ चेंज होगी, ना एरिया चेंज होगा, तो ये रेजिस्टेंस फिक्स होगा। तो अगर मैं इन दोनों चीजों से इसकी वैल्यू निकाल दूं तो फिर मैं इसकी हेल्प से पावर निकाल सकती हूं। तो यही कहते हैं, फटाफट इन दोनों की हेल्प से रेजिस्टेंस निकाल देते हैं। कौन से फॉर्मूला से? P is equals to V upon V square upon R। R की value V square upon P, V की वैल्यू 220 इंटू 220 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय पावर 100, ये हो जाएगा 22 two two twenty into two twenty divided by 100, cancel, अरे cancel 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 cancel, 22 into 22, 22 into 22, answer बताओ यार। अरे यार आंसर बताओ, कुछ भी हो, मैं रेजिस्टेंस की वैल्यू लिख रही हूँ 22 इंटू 22 ओम, बस और कुछ नहीं कर रही मैं, कैंसिल ही होगा यार, क्या करना है इसको लेके। ठीक, अब इसमें लगाते हैं पावर का formula V square upon R। R fix है, पहले वाली वैल्यू है, वोल्टेज चेंज है, 110 into 110 divided by 22 into 22, यही वैल्यू थी, 11 दूनी 22, 11 दूनी 22, ऊपर 100 नीचे 4, आंसर 25 ओम। अरे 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 ओम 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 लिख दिया, ओम लिख दिया, अरे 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 484 कहां से आंसर आ गया? कहां जी रहे हो, कहां जी रहे हो?
25 वॉट आना चाहिए आंसर। 484 कहां से आ गया? अच्छा 22 इंटू 22, ठीक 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 ठीक, सॉरी सॉरी सॉरी। कभी कभी बस एक छोटी सी टिप दूंगी आगे बढ़ने से पहले, कभी कभी भावनाओं में ना बहते हुए, भावनाओं में ना बहते हुए कैलकुलेशन करने में टाइम वेस्ट मत किया करो जब आगे कैलकुलेशन पड़ी हो और पता हो कि चांसेस हैं इस तरीके से इजी कैलकुलेशन बन जाएगी। इसीलिए ये क्वेश्चन मैंने ऐसे छोड़ा था ताकि तुम्हें पता भी तो चले यार कि अभी भावनाओं में बहने का वक्त नहीं है, टाइम बचाने का वक्त है। मैं नमस्ते बेटा, नमस्ते नमस्ते। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। टाइम कम है, क्वेश्चन ज्यादा है, चाहे पूरी रात बैठना पड़े, आज तो पूरा कर कर ही जाएंगे। मैम डू इट फास्ट, मैं तो फास्ट ही कर रही हूँ बेटा। राम राम बेटा, राम राम। अरे रजनी गुप्ता, प्लीज बच्चों जो भी नए स्टूडेंट आ रहे हैं हमारे चैनल पे, हमारे लिए कृपया एक लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाते जाएं ताकि हमारा भी थोड़ा सा आपकी तरह फायदा हो जाए। ठीक, चलो इजी है। Two conducting wire of same material, rho same, equal length L, equal diameter area are first connected in series and then in parallel across the same potential difference. Find the ratio of heat produced in the series and parallel. चलो मैंने आर आर रेजिस्टेंस मान लिया, दोनों को सीरीज में लगाया तो R equivalent R plus R two R, voltage की वैल्यू V, करंट की वैल्यू I, हीट की वैल्यू लिखने के लिए मैं क्या करूंगी, हीट का मैं produced in series and parallel combination would be two conducting wire of same material equal are first connected in series then in parallel in circuit across the same potential difference. Ratio निकालना है, ठीक है। हीट का आई स्क्वायर आर टी या V square upon R T, कौन सा फॉर्मूला लगाऊंगी? चलो तुमसे पूछती हूँ, आई स्क्वायर आर टी और V square upon R T, कौन सा फॉर्मूला यूज होना चाहिए? मैम दो दो बार लाइक कर दिए, धन्यवाद जी धन्यवाद, जिसका भी आंसर आया उसका भी धन्यवाद। मैम अब एंड कर दीजिए क्लास को, 20 क्वेश्चन का वादा किया था, उससे पहले मैं तो नहीं एंड कर रही हूं। 20 क्वेश्चन से पहले नहीं, प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब सब करते रहो, आज इसके बाद नहीं बोलेंगे। जल्दी बताओ कौन सा फॉर्मूला यूज करूंगी, आई स्क्वायर आर टी या V square upon R T? बिल्कुल सही, रज, रजत का आया है सिर्फ। आर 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 रिवीजन कल से स्टार्ट होगा बेटा, कल रात से।
कल रात को 8:15 पे आपकी स्वाति मैम आएंगी, फिर विनय सर आएंगे, लास्ट में मैं आऊंगी, इसीलिए मैं आज आपकी क्लास कराने आ गई हूँ। ठीक, V square upon R T, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे हम। कौन सा? ये वाला। क्यों? क्योंकि आपके पास सेम वोल्टेज गिवन है क्वेश्चन में कि आपने सेम पोटेंशियल डिफरेंस लगाया है, तो फिर यही फॉर्मूला यूज करेंगे। फिर ये क्यों यूज करेंगे, करंट थोड़ी सेम बोला है, तो V square upon R T use करेंगे। V square upon R T, ठीक, आर कितना आया, टू आर इंटू टी। ये हो गया सीरीज का, या मैं इसको एच एस लिख रही हूं। अब सेम पैरेलल का, जब पैरेलल में करेंगे तो one by R equivalent is equals to one by R plus one by R is equals to two by R, या फिर R equivalent is equals to R by two. अब हीट पैरेलल में V square upon R by two into T, ये कितना होगा, V square upon R into T into two, यही हो जाएगा। ये टू ऐसे साइड में खड़ा क्यों कर दिया, अरे नहीं, क्या करेंगे, टू मल्टीप्लाई कर देंगे। अब रेशियो निकालना है, H S divided by H P. S कितना है, V square upon two R into T. H P कितना है, V square into two into divided by R into T. V square से वी स्क्वायर, आर से आर, टी से T. H S upon H P कितना आ जाएगा, ऊपर बचेगा वन, ये टू नीचे आएगा, टू ऑलरेडी है, one divided by four, ratio आ जाएगा वन इज टू फोर। ठीक, magnetic effect of electric current आपका होगा ट्वेंटी फर्स्ट को, ट्वेंटी ट्वेंटियथ अप्रैल को इलेक्ट्रिसिटी का रैपिड रिवीजन, और ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को आपका होगा magnetic effect of electric current का रिवीजन। ठीक, ये दोनों डेट याद रहेंगी, जिसको याद रहेंगी जल्दी से एक थम्स अप दे दो। कौन सब आएंगे? अरे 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 बच्चे तो भाग रहे हैं। आरआरआर का टाइम टेबल आपको कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएगा सनी बेटा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आ जाओ कभी हवेली पे, देख अरे बहुत क्वेश्चन है भाई अभी तो, जल्दी आ जाओ। A copper wire has a diameter of 0.5 millimeter और रेजिस्टिविटी दी हुई है। What is the length of this wire? Length बतानी है, और कितना रेजिस्टेंस चेंज होगा अगर डायमीटर डबल कर दिया तो। देख लेते हैं, डायमीटर दिया है तो एरिया कितना आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर होता है या फिर pi D square divided by four. Answer आ जाएगा पाई इंटू पॉइंट फाइव मिलीमीटर है। मिलीमीटर को मिलीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए ten is to power minus three का whole square divided by four. Diameter कितना दिया है, पॉइंट फाइव मिलीमीटर, मीटर में point five into ten to the power, अरे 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 ten to the power minus three मीटर। ठीक, एरिया पता चल गया, कैलकुलेट नहीं कर रही क्योंकि नहीं करेंगे। R is equals to rho L by A, resistivity कितनी दी है 1.6 point six into ten to power minus eight. Length निकालनी है, एरिया है pi into point five into ten to the power minus three का whole square divided by four. Resistance की वैल्यू कितनी दी है, copper wire diameter resistivity, what is the length of wire to make its resistance, how much does the resistance change if the diameter is doubled. Resistance की वैल्यू नहीं दी हुई है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अधूरा है। हाँ बिल्कुल सही, इस this question is incomplete, incomplete question है क्योंकि आपके पास रेजिस्टेंस की वैल्यू यहां से मिसिंग है। रेजिस्टेंस की वैल्यू दी होती तो एल को एक साइड रखते, बाकी सारी वैल्यूज निकाल लेते, फिर देख लेते रेजिस्टेंस कितना चेंज हो जाएगा। क्यों चेंज हो जाएगा? क्योंकि डायमीटर डबल है, जहां भी डायमीटर लिखा है उसकी जगह टू मल्टीप्लाई कर देना। ठीक, जा रहे हो, टाइम हो गया, अरे रुको जरा, संभलो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अधूरा है इसीलिए छोड़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा किसी और दिन करा देंगे। ठीक है, next question, an electrical motor. अरे ये क्वेश्चन तो सेम ही आ गया, सेम क्वेश्चन है, अभी कराया है थोड़ी देर पहले। फाइव एम्पियर का करंट, 220 लाइन की पावर निकालना है और एनर्जी निकालना है। क्वेश्चन कराया है अभी थोड़ी देर पहले, ये रहा ये क्वेश्चन, एन इलेक्ट्रिक, अरे ये रहा, सेम क्वेश्चन है, कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। सेम क्वेश्चन आ चुका है, दो क्वेश्चन गलत हो गए तुम्हारी मैडम की तरफ से, टाइम बच गया। ठीक है सनी, सॉरी बेटा, ऐड कर दूंगी, पक्का कर दूंगी, पक्का पक्का पक्का। ठीक, अब बताओ किसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, हंड्रेड वॉट के बल्ब का या साठ वॉट के बल्ब का? किसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा? अरे चांदनी क्यों जा रही हो यार? अच्छा आप भी जाओ, और एलिना की मम्मी भी बुला रही हैं। हम बीस क्वेश्चन से पहले नहीं जाएंगे, मेरा वादा है, हम नहीं जाएंगे। सिक्सटी वॉट का ज्यादा होगा, हम इसीलिए जल्दी जल्दी कर रहे हैं। जिसको अपना खाना खाना है साइड में फोन रख के खाना खाते रहो, क्वेश्चन देखते रहो। ठीक है, किसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा? पावर दी हुई है दोनों की, पावर का एक फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर। फिर से पूछूंगी कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, कभी तुमने घर में देखा है कि बल्ब, एक बल्ब तो 220 वोल्ट से जल रहा हो और दूसरा 110 से चल रहा हो? दोनों के लिए पावर सप्लाई तो सेम ही है, करंट का हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन पावर सप्लाई सेम है तो हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे वी स्क्वायर अपॉन आर। दोनों के लिए पावर वी वी लगेगी क्योंकि वोल्टेज उतनी ही रहेगी, क्योंकि आपके घर में वोल्टेज सोर्स चेंज नहीं होता है। ठीक, पावर दी हुई है 100 वॉट, रेजिस्टेंस किसका ज्यादा होगा, इसके लिए फटाफट से थोड़ा सा फॉर्मूला रिवाइज कर लेते हैं, बस 10 मिनट और, और आप लोग की छुट्टी। कुछ इस तरीके का फॉर्मूला बना लेते हैं, ठीक है, वी स्क्वायर अपॉन पी। अब देखो वोल्टेज दोनों के लिए सेम है, चाहे वो P1 हो या फिर वो P2 हो, ये P1 है ये P2 है, voltage fix same for both, क्योंकि आपके घर में, आपके घर में एक ही वोल्टेज सोर्स होता है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस किसका ज्यादा होगा, रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा वन बाय पी के, जिसकी पावर ज्यादा उसका रेजिस्टेंस कम, जिसका रेजिस्टेंस पावर कम उसका रेजिस्टेंस ज्यादा। तो मोर पूछा है तो मोर में जिसकी पावर ज्यादा, ओ सॉरी जिसकी पावर कम उसका ज्यादा रेजिस्टेंस, तो 60 वॉट का मोर रेजिस्टेंस होगा। क्लियर है? अरे बहुत ही बढ़िया, ये देखो पहले से ही खा के बैठा है, बहुत ही सही, बहुत ही सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ये अब एहसान ने चार क्वेश्चन भेजे थे, एहसान के टाइम, एहसान के चार क्वेश्चन चालू हो चुके हैं। अब इसके बाद आपकी क्लास खत्म है। सोलह क्वेश्चन हम कर चुके हैं, सत्रहवां क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन बचे हैं। मेरा गला भी थोड़ा सा जवाब देना शुरू हो गया है थोड़ी सी, पर मेरे अंदर जोश की कमी नहीं होगी। यूट्यूब चैनल का नाम है CBSE class nine and ten, Doubtnut के नाम से सर्च कर लेना, ठीक। फटाफट से देखते हैं। The number of electron travel through a given resistance 20 ohm in the circuit in 1 second. इस वाले रेजिस्टेंस से निकालना है। सबसे पहले इसका आर इक्विवेलेंट निकालेंगे, 20 ओम प्लस 40 ओम, क्योंकि सीरीज में दिख रहे हैं, 60 ओम। वोल्टेज दी है 180 वोल्ट। टोटल करंट कैसे निकलेगा, V अपॉन आर से। V 180, R 60, 0 से 0, 3, कितना आ गया, 3 एम्पियर करंट टोटल। यहां भी 3 एम्पियर जाएगा, यहां भी 3 एम्पियर, यहां भी 3 एम्पियर और वापस भी 3 एम्पियर। मतलब 20 ओम में भी 3 एम्पियर करंट, रेजिस्टेंस 20 ओम, रेजिस्टेंस 20 ओम, करंट 3 एम्पियर। ठीक, 1 सेकेंड में पूछा है और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछे हैं। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लगाने के लिए जहां भी जिस भी क्वेश्चन में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाए, एक ही फॉर्मूला आना चाहिए दिमाग में, Q is equals to N E।
अरे अरे ये मुझे क्वेश्चन 36 नहीं है बेटा अंकित, ये क्वेश्चन 36 नहीं है, ये मुझे एहसान ने कुछ क्वेश्चन बोले थे, भेजे थे, मुझे अच्छे लगे तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर लूंगी। ठीक। अरे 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 लव स्टोरी चल रही है यूट्यूब पर, क्या बात। Why you are going Sumiti, क्या हो गया बेटा, क्या हो गया? जस्ट किडिंग। <laughs> हाँ ठीक है। Q is equals to N E की बात आ जानी चाहिए। और आपके पास एक और फॉर्मूला होता है I is equals to Q T का भी, तो I is equals to Q T भी कर लेते हैं, क्योंकि या तो चार्ज निकालो, इन दोनों फॉर्मूला को यूज करो। Q की जगह रखो I divided O Q by T होता है, I into T, Q की जगह I into T, formula क्या बन जाएगा I into T is equals to N E. Time कितना दिया है, एक सेकेंड, टाइम दिया है एक सेकेंड। I की वैल्यू है, टाइम की वैल्यू है, E की वैल्यू पता होती है, N की वैल्यू पता चल जाएगी। I T divided by E, I है तीन एम्पियर, टाइम है एक सेकेंड, E है आपके पास 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb. Answer बता दोगे? आंसर चेतन ने जो निकाला है मैं मान लू सही है? चेतन पे विश्वास करके आंसर लिख रही हूं 1.875 into ten to the power minus plus nineteen. अब एक बार और बताओ, अरे बी कैसे है आंसर, डी है आंसर, ठीक है D D, sorry sorry D है आंसर। अब एक बात और बताओ, इस क्वेश्चन में पूछा है 20 ओम वाले से कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जाएंगे। अगर मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा भी मॉडिफाई कर दूं, मुझे यूट्यूब से आंसर चाहिए, यूट्यूब पे लव स्टोरी नहीं चलानी है। क्या अगर मैं आपसे कहूं 40 ओम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जाएंगे, जो भी आंसर देगा उसको बहुत अच्छी सी चॉकलेट मिलेगी, लेकिन वर्चुअल वाली, ये मत कहना मैम एड्रेस भेज रहे हैं चॉकलेट भेजो। अगर मैं क्वेश्चन को मॉडिफाई करके कह दूं 20 ओम की जगह 40 ओम वाले रेजिस्टेंस से कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जाएंगे, सिर्फ एहसान का आंसर आया है, बिल्कुल परफेक्ट आंसर। सेम ही होंगे, क्यों? क्योंकि आपके पास ये फॉर्मूला देखो एन का, करंट भी सेम है, टाइम भी सेम है, ई भी सेम है, तो चाहे आपसे 20 ओम पूछ दे या 40 ओम पूछ दे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमेशा सेम रहेंगे। Is it clear everyone? किसी का थम्स अप नहीं आया है, मतलब दोबारा समझाने की जरूरत है। चलो ब्रेकिंग न्यूज, फिजिक्स की क्लास में लव स्टोरी फैला दो, फैला दो, जल्दी फैला दो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बस तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन।
A uniform wire of resistance 100 ohm is melted and made in the uniform wire whose length is double to that of original. पहले कोई एक वायर थी, उसका रेजिस्टेंस 100 ओम में था और लेंथ एल थी। अब क्या कह रहा है कि अब दोबारा से एक और वायर बना दी है इसको पिघला के, जिसकी लेंथ अब इससे डबल है, लेंथ मतलब टू एल है, लेकिन एरिया के बारे में कोई कमेंट नहीं किया है। बिल्कुल सही चेतन, बहुत अच्छा answer, well done well done. Chocolate एहसान के नाम, एहसान को व्हाट्सएप पे वर्चुअल वो मिलेगी। क्या हुआ बेटा कब्रिस्तान बाय क्यों, ये नाम भी देखो यार बच्चों के, कब्रिस्तान। हाँ आयुष कुमार आपका नाम भी ले लिया। वाई प्राची क्या हो गया, मेरी आवाज क्यों नहीं सुन पा रहे? ठीक है, अब मतलब अगर यार तुम एक बात बताओ, आपके पास एक किलो की वायर है, उसी एक किलो की वायर को मेल्ट करके पहले लेंथ एल थी, अब टू एल की बना दी। तो एक चीज सोच के देखो, यूनिफॉर्म वायर आपको दिया हुआ है, तो अगर आपने मेल्ट करके डबल लेंथ की वायर बना दी तो उसी एक किलो की वायर का मटेरियल यूज करके बनाया होगा। तो इसका मतलब है, बिल्कुल सही शिवम, कि आपका एरिया अगर पहले ए था तो अब एरिया ए बाई टू होगा, क्योंकि आपने कोई मटेरियल ऐड नहीं करा, उसी लेंथ की वायर को बड़ा कर दिया है। ठीक, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। रेजिस्टेंस ऑफ न्यू वायर, इसका रेजिस्टेंस होगा हंड्रेड ओम, इसकी वैल्यू होगी rho L by A. Since material change नहीं किया है, सिर्फ मटेरियल को मेल्ट करके लेंथ करी है, तो आर डैश क्या होगा, रो का रो रहेगा, लेंथ की जगह टू एल और एरिया की जगह ए बाई टू। कितना हो जाएगा, four rho L by A. Rho L by A की वैल्यू हंड्रेड ओम पुट कर दो, four into hundred that is four hundred ohm. Answer is D. कितना आंसर आएगा, डी। बहुत ही बढ़िया, बहुत, अरे वाह यूट्यूब वालों, वाह वाह वाह, ऐप वालों में बहुत ही कम जोश दिखता हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से खत्म करना है, इसीलिए जल्दी जल्दी कर रहे हैं। If a resist, if the current through a resistance is increased by hundred percent, current कितना बढ़ गया है, I dash is equals to hundred percent of I plus I, यानी कि टू आई, यानी कि टू आई। आई डैश कितना हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हुआ है, मैंने हंड्रेड परसेंट ऑफ आई ऐड कर दिया आई में ही। Simultaneously reducing resistance value to twenty five percent. Resistance की वैल्यू कितनी है, पहले आर थी, अब आर डैश हो गई, तो पहले अगर आर थी तो twenty five percent of R reduce करी है, R minus twenty five divided by hundred into R, पच्चीस चौके सौ, R minus R by four, ये कितना हो जाएगा three by four R. R dash की वैल्यू हो गई। अब पावर पूछा है, पावर का फॉर्मूला पहले क्या होगा, आई स्क्वायर आर, अब क्या बन जाएगा आई स्क्वायर आर, फिर I dash square R dash, फिर two into two four I square R dash into three by four R, four से फोर कैंसिल, पावर कितनी हो गई न्यू, पावर हो गई new three I square R. ठीक, पहले इतनी पावर थी, अब इतनी हो गई, मतलब कुछ इंक्रीज तो हुआ है। पहले थी आई स्क्वायर आर, अब हो गई थ्री आई स्क्वायर आर, तो three I square R minus I square R divided by I square R, ये बन गया two I square R divided by I square R, तो कितने इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज पावर, परसेंटेज पावर कितनी हो गई two hundred percent. No change, ma'am हमारी भी तारीफ कर दो, ठीक है प्रशांत आंसर दे दो। नो चेंज क्यों होगा पावर में नो चेंज, ये बताओ। अच्छा आंसर बताओ क्यों होगा। अरे ये क्वेश्चन नंबर गलत है, क्वेश्चन नंबर गलत है, चालीस क्वेश्चन नहीं बीस क्वेश्चन ही कराए थे, बस एक क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन रह गया, इसके बाद शांति शांति। ठीक है ठीक है ठीक है। नो चेंज क्यों होगा, कौन बताएगा यार आंसर, नो चेंज क्यों होगा? I am the devil of my world, वाह वाह वाह। अरे सन्नी बेटा बीस क्वेश्चन ही है, ये नंबरिंग गलत है। नो चेंज का आंसर कौन बताएगा? पहले मुझे नो चेंज वाले बताओ। रिपीट बेटा, करंट को इंक्रीज किया है हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट ऑफ आई मैंने पहले वाले आई में ऐड कर दिया, उसके बाद आपका आई बन गया कितना, टू आई, आई की वैल्यू टू आई बन गई। फिर आपका रेजिस्टेंस डिक्रीज हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो मैंने आर में से ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज कर दिया। उसके पास आर डैश की वैल्यू आ गई, मैंने पावर डैश की वैल्यू निकाल दी, I square dash I R dash value निकाल दी। पहले इतनी पावर थी, अब इतनी पावर हो गई थ्री आई स्क्वायर आर। अब इन दोनों का परसेंटेज इंक्रीज निकाल दिया, सिंपल।
ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है ये, last question, last question. Homework दे दे जल्दी बताओ यार, ये क्वेश्चन तो इजी है। A uniform conductor of R is cut into 20 equal pieces. Half of them are joined in 10 series, oh sorry series, और हाफ पैरेलल में, और इन दोनों को ज्वाइन कर दिया। अब इफेक्टिव बताना है। 20 में काटा है आर को 20 में, तो हर एक रेजिस्टेंस की वैल्यू आर बाई ट्वेंटी। 10 को सीरीज में लगाया है तो इनका आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, R by twenty plus R by twenty कितना, 10 टाइम्स। ठीक है, तो 10 इंटू आर बाई ट्वेंटी हो जाएगा, आर बाई टू हो गया आर इक्विवेलेंट सीरीज का। और 10 को पैरेलल में लगाया है तो 1 बाई आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, 1 by R by twenty plus 1 by R by twenty. अब ये भी 10 बार ऐड होगा, तो answer 10 into twenty divided by R, ये कितना हो गया 200 divided by R, R equivalent की वैल्यू हो जाएगी आर डिवाइडेड बाय 200। अब इन दोनों को if two combination are joined in series, and में इन दोनों को सीरीज में लगाया है, अब इन दोनों को सीरीज में लगाया है तो आर इफेक्टिव एंड वाला कितना हो जाएगा, R by two plus R by two hundred. Solve कर लेना अब इसको, क्या आएगा आंसर, अपने आप कर लेना। ठीक है, आंसर आएगा 101 डिवाइडेड बाय 200। ठीक है, खत्म, बस खत्म खत्म खत्म, एक आर और पढ़ाओ। ठीक है चलो। <laughs> कंप्यूटर जी भी आपके तंग हो रहे हैं, वो मुझे कह रहे हैं मैडम प्लीज मैडम प्लीज, आप भी कह रहे हो मैडम प्लीज मैडम प्लीज। ठीक है, एक क्वेश्चन है जो आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए दे रही हूं। ठीक, इस क्वेश्चन को होमवर्क में हम आर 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 सीरीज में करेंगे डिस्कस। आप आने भी तो चाहिए ना आर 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 सीरीज में सारे, तो कुछ कुछ तो आपको देना पड़ेगा ना कि ये वाला क्वेश्चन आपको बताना पड़ेगा, कि ये वाला क्वेश्चन डिस्कस करना पड़ेगा, तभी तो आओगे आप लोग। ठीक है, ये है आपका होमवर्क का क्वेश्चन आर आर सीरीज का। फिर से बता दूं, ट्वेंटियथ अप्रैल को हम करेंगे इलेक्ट्रिसिटी डिस्कस, इलेक्ट्रिसिटी। 21 अप्रैल को हम करेंगे क्या, magnetic effect of electric current. एक एक दिन में एक एक चैप्टर खत्म करना है, टाइम से आ जाना, इसी टाइम पे मिलेंगे 8:15 पे। कल से आपकी स्वाति मैम आ रही हैं, स्वाति मैम आपको पढ़ा लेंगे। ठीक है, चलो thank you so much for watching. अब तक जिसने भी सब्सक्राइब लाइक नहीं किया है प्लीज वो लाइक सब्सक्राइब कर देना यूट्यूब वालों।
ऐप वालों को भी थैंक यू सो मच, आप लोग भी लाइक कर सकते हो यार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Thank you so much for watching. अब चलते हैं, मिलेंगे अपना इन्हीं तारीख को, ये रही दोनों तारीख, इनको मिलेंगे। Thank you so much for watching, bye guys. शुरू करें क्या फिर? पहला क्वेश्चन एग्जाम्पलर का, जो आपका पहला क्वेश्चन होता है वो रहा आपकी स्क्रीन पर। मैं थोड़ा साइड हो जाती हूँ सो दैट आप अच्छे से देख लो, इसको एनालाइज कर लो। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, जल्दी से पढ़ो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, मुझे आंसर आ जाना चाहिए। ये क्वेश्चन कह रहा है कि a cell, a resistor, a key and ammeter are are shown in a figure, कि इस फिगर में आपको किसी तरीके से ये सारे के सारी चीजें जुड़ी हुई दिखाई दे रही हैं। The current recorded in the ammeter will be, current recorded in the ammeter, ammeter में करंट किस में होगा? मैक्सिमम पहले में होगा, दूसरे में होगा, तीसरे में होगा या तीनों में सेम होगा? किसी का आंसर? हाय गोविंद सो बेटा मुझे दिख रहा है आपका कमेंट। हेलो लेफ्ट गेमर, नीतू, और कौन कौन आ गया है? सबके ही कमेंट दिख रहे हैं मुझे, टेंशन लेने की बात नहीं है। मुझे इसका फटाफट से आंसर बताओ कि मैम क्या होगा। What is resistor? Resistor is ये ये हमारा रेजिस्टर है। रेजिस्टर हम किसको बोलते हैं बेटा? किसी भी तरीके का अपोजिशन, रुकाव, किसमें? करंट के लिए। किसके लिए? करंट के लिए। ये होता है रेजिस्टेंस। बताओ इसी तरीके से ये सर्किट में जुड़े हुए हैं। कैसे जुड़े हुए हैं कि यह एक अमीटर यहाँ लग रहा है, एक अमीटर यहाँ लग रहा है, एक में अमीटर यहाँ लग रहा है, और रेजिस्टेंस की और इन सबकी वैल्यू अलग, मतलब इनकी जो पोजीशन है अलग अलग है। घनश्याम दास गर्ग मैक्सिमम पहले में होगा, आप किस तरीके से कह रहे हो? कैन यू एक्सप्लेन कि आपने क्यों कहा है कि पहले में मैक्सिमम होगा? अगर आप देखोगे ये जो सारी चीजें हैं सीरीज में कनेक्टेड हैं, ये सीरीज कनेक्शन है। किस तरीके से देखते हैं? जब हम देखेंगे कि बैटरी से करंट इस तरीके से जा रहा है, कहीं भी करंट डिवाइड नहीं हो रहा, इसी सर्किट में पूरा आई करंट ही फ्लो कर रहा है। मतलब ये जो सारे के सारे सर्किट यानी कि तीनों के तीनों सर्किट हैं, ये हमारे सीरीज में कनेक्टेड है। चाहे बैटरी इस तरीके से लगा दो, इस तरीके से लगा दो, या मीटर किसी भी तरीके से लगा दो, अगर ये सारी की सारी चीजें बेटा अगर सीरीज में कनेक्टेड है, सीरीज कनेक्शन में तो करंट डिवाइड ही नहीं होता है। सीरीज कनेक्शन में तो करंट अगर आई है तो आई ही रहेगा, चाहे मीटर यहां लगाओ, यहां लगाओ, चाहे यहां लगाओ। So answer will be same in every case. क्या होगा answer? Answer will be D, कि सभी केसेस में हमारा जो करंट है वो सेम होगा। क्यों होगा सेम? फिर से बता देती हूँ। वेल डन गोविंद सो ने बड़ा सही आंसर दिया है। नीतू घनश्यामदास बी नहीं होगा बेटा, सेम ही रहेगा। संदीप ने भी सेम ही बोला है। क्यों? क्योंकि आपकी ये सभी चीजें सीरीज में कनेक्टेड है और सीरीज में तो करंट चेंज होता ही नहीं है।
एमीटर की पोजीशन भी अगर आप चेंज कर दोगे तो कर, जो करंट की वैल्यू है उतनी ही रहेगी, क्योंकि हमें बस ये सीरीज में कनेक्ट करना पड़ता है। मतलब अगर सीरीज कनेक्शन है तो current will be same, current will be same, divide नहीं होगा। डिवाइड कब होगा? करंट डिवाइड होगा कौन से वाले सर्किट में? पैरेलल सर्किट में। क्लियर है? इसमें वोल्टेज सेम रहेगी, पैरेलल वाले सर्किट में वोल्टेज सेम रहती है, ठीक है, और हमारे सीरीज वाले सर्किट में वोल्टेज डिफरेंस रहती है। तो अगर इस तरीके के क्वेश्चन आ जाएंगे तो पहले आप देख लोगे कि सर्किट सीरीज में है या पैरेलल में है। गुड इवनिंग दीपांशु, ठीक है, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Good evening sad boy. Next question है आपका कुछ ये है आपका सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कि in the following circuit, in circuits में the heat produced in the resistor और the combination of resistor connected by a 12 volt battery will be. अब बताना है कि हीट प्रोड्यूस किसमें मैक्सिमम होगी, मिनिमम होगी या सभी में सेम में, सभी केसेस में सेम होगी। Can anyone answer? हाँ बिल्कुल सही बताया सैड बॉय ने कि करंट जो होगा हमारा पैरेलल में डिवाइड होगा। What is the difference between series and parallel connection? बेटा आप हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर देख सकते हो, क्योंकि एक बहुत बड़ा टॉपिक है जो हमें पढ़ना पड़ेगा। It's okay महक, हाय प्राची, uh, आप जाके हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर देख सकते हो सीरीज और पैरेलल कनेक्शन के ऊपर, बहुत ही अच्छे से मैंने उस लेक्चर में समझाया हुआ है। Is it clear? Is it clear to everyone? I am good बेटा, how are you? अब देखो हमें इसमें क्या निकालना है, हीट। हीट का फॉर्मूला बता दो मुझे फटाफट से कमेंट सेक्शन में कि हीट प्रोड्यूस्ड का क्या फॉर्मूला होता है। हीट प्रोड्यूस्ड का फॉर्मूला कौन बताएगा? सबसे पहले देखते हैं कमेंट सेक्शन में कि किसको बताए कि हीट प्रोड्यूस का क्या फॉर्मूला है। आंसर तो ए नहीं है, आंसर ए नहीं है, सेम नहीं होगा सभी केसेस में, क्योंकि आप देख रहे हो कि एक में तो सिर्फ दो ओम का रेजिस्टेंस है, एक में ये सर्किट है, एक में पैरेलल कनेक्शन है। V I T, V I T, V I T, बिल्कुल सही, वी आई टी। लेकिन अगर मैं इसमें ओम्स लॉ लगा दूं तो I is equals to V upon R है, तो हमारा जो हीट प्रोड्यूस्ड है उसका आंसर क्या हो जाएगा? तीनों में 12 वोल्ट की बैटरी है ना, मतलब वोल्टेज सेम है ना, 12 वोल्ट की बैटरी तीनों में है हमारे पास। हम लगा देंगे formula V square upon R. जब हम देखेंगे, क्योंकि हमें करंट नहीं पता तीनों में, तो हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि वोल्टेज तीनों में सेम है, तो हमारी जो हीट होगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी हमारे रेजिस्टेंस के।
हमारे रेजिस्टेंस के हमारी जो हीट होगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। Is it clear to everyone? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अब अगर आप देखोगे हमारा मतलब रेजिस्टेंस ज्यादा तो हीट कम, देखोगे इसमें तो सिर्फ दो ओम का ही रेजिस्टेंस है, और अगर इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन, इसका सीरीज कॉम्बिनेशन निकालोगे तो आपको पता है ये R1 है, ये R2 है, तो R1 प्लस R2 होता है, यानी कि 2 प्लस 2 टोटल रेजिस्टेंस हो गया 4 ओम। इसका टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, 1 by two, one by two, one by R is equals to two by two, यानी कि आर हो गया आपके पास 1 ओम। इसका टोटल हो गया 1 ओम। मतलब इसका टोटल कितना है 2 ओम, इसका टोटल कितना है 4 ओम, इसमें है 1 ओम। अब मुझे बताओ अगर 1 ओम रेजिस्टेंस सबसे कम इसमें है, सबसे कम रेजिस्टेंस इसमें है, तो सबसे ज्यादा हीट जो होगी, मैक्सिमम हीट होगी हमारी थर्ड केस में। और मिनिमम हीट किसमें होगी, मिनिमम हीट किसमें होगी, जिसमें सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस है, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर ये ज्यादा तो हीट कम, तो इसमें सबसे ज्यादा है तो सेकंड केस में मिनिमम होगी। Is it clear? Is it clear? अब हमें ये देखना है कि इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है। मैक्सिमम थर्ड में है तो मैक्सिमम या तो फर्स्ट में दी हुई है या थर्ड में दी हुई है, ये आंसर सही हो जाएगा। लेकिन मिनिमम किसमें आ रही है हमारी, मिनिमम हमारी आ रही है सेकंड केस में। मिनिमम के लिए तो यहाँ फर्स्ट केस दिया हुआ है, तो ये ऑप्शन इनकरेक्ट है, और तीनों में सेम तो है ही नहीं। तो आंसर क्या है, सबसे आंसर क्या है, D answer will be correct. D, D answer will be correct, क्योंकि जो लोग बी बोल रहे हैं बेटा, मिनिमम इसने फर्स्ट केस में बोली हुई है, लेकिन हमारे फॉर्मूला के अकॉर्डिंग सबसे कम जो रेजिस्टेंस है, सबसे कम जो सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस है वो सबसे मिनिमम हीट प्रोड्यूस करेगा, वो सबसे मिनिमम हीट प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि हीट का फॉर्मूला कुछ इस तरीके से है कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन है। अगर मैं R is equal to four ohm put करूंगी तब जाके मेरे पास मिनिमम हीट आएगी तीनों में से, तो मिनिमम फर्स्ट केस में नहीं, मिनिमम हमारा थर्ड केस में है, और मैक्सिमम तो हमारा है ही नहीं सेकंड केस में, मैक्सिमम हमारा थर्ड केस में है। ठीक है, क्लियर है? Well done, well done sad boy, well done. चलिए तो इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि electrical resistivity of given metallic wire depends upon. Resistivity, आपके पास फॉर्मूला होता है रेजिस्टेंस का, रो एल बाय ए, ये होता है रेजिस्टेंस ये होता है हमारा एरिया, ये है अपनी लेंथ और ये है हमारी रेजिस्टिविटी। जो हमारी जो रेजिस्टिविटी होती है उसकी डेफिनेशन ही यही होती है कि इट इज द अपोजिशन और it is the property of a material. ना ही ये हमारी जो रेजिस्टिविटी है ना ही हमारी लेंथ पे डिपेंड करती है, ना ही थिकनेस पे, ना ही शेप पे, किस पे डिपेंड करती है कि किस तरीके का मटेरियल है उस पे डिपेंड करती है। ठीक है, बढ़िया। ओम्स लॉ डिफाइन करना है, ओम्स लॉ की डेफिनेशन ले लो यार। ओम्स लॉ क्या कहता है? V directly proportional to I है। जब ये प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटता है तो एक इक्वल टू का साइन आता है और हमारे पास आंसर आ जाता है V is equals to I R। यही है हमारा ओम्स लॉ, यही है हमारा ओम्स लॉ। Well done. चलो फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्योंकि इजी इजी क्वेश्चन है, देर लगानी ही नहीं है, फटाफट करते जाना है। A current of 1 ampere is drawn by a electrical bulb. The number of electron passing through the cross section of a filament in 16 seconds would be roughly. Question में गिवन क्या क्या है सबसे पहले वो लिख लेंगे। क्वेश्चन में गिवन है कि हमारे पास करंट कितना है, करंट है हमारे पास 1 एम्पियर, ठीक है, 1 एम्पियर का करंट दिया है। अब पूछा क्या है, number of electron, number of electron पूछे हुए हैं जिन्हें मैंने एन मान लिया। उसके बाद ये तो टू फाइंड है। गिवन में एक और चीज दी है कि टाइम दिया हुआ है, टाइम कितना, टाइम दिया हुआ है 16 सेकेंड। बता दो आंसर क्या होगा, किसी का आ गया क्या आंसर? मुझे दिख नहीं रहा किसी ने आंसर करा हुआ है कमेंट सेक्शन में। डिफाइन कर चुके हैं दीपांशु। ओम्स लॉ क्या कहता है कि हमारा जो जो V है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू I होता है। The voltage difference is directly proportional to I for the ohmic devices when the temperature is constant. एक ये लाइन भी आप जरूरी ऐड कर दें। गोविंद का आंसर आया है ए। लेट्स चेक कि आंसर ए है या नहीं है। हमारे पास एक क्वांटाइजेशन की प्रॉपर्टी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है Q is equals to N E। ये होता है कि आपका जो हमेशा चार्ज होगा वो E के मल्टीपल में होगा। ये हमारे पास एक फॉर्मूला होता है। उसके बाद हमें आंसर पता है, हमारे सॉरी हमारे पास करंट का फॉर्मूला होता है Q by T। तो Q इधर से क्या आ जाएगा, Q आ जाएगा I इंटू टी। एक काम करते हैं, इधर हमने कैपिटल Q रखा है, इधर हमने स्मॉल q रखा है, तो एक ही जैसा Q रख लेते हैं, सबको कैपिटल रख देते हैं, सबको कैपिटल रख दिया। पुट कर दो इस वाले फॉर्मूला में, क्या करोगे, पुटिंग वैल्यू ऑफ क्यू, या फिर इक्वेट कर देंगे क्या, I T is equals to N E. निकालना क्या है, एन निकालना है, तो एन को एक साइड पे रखो, बाकी सबको दूसरी साइड ले जाओ। फॉर्मूला तो आ गया, फटाफट से सारी चीजें पुट करनी है। ई की वैल्यू हम सबको हमेशा याद रखनी है, 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb. Put करो, करंट की वैल्यू दी है वन एम्पियर, टाइम को दिया है 16 सेकेंड, डिवाइडेड बाय ई की वैल्यू है 1.6 point six into ten to power minus nineteen. Minus nineteen, ये पॉइंट हटाऊंगी तो ऊपर 10 मल्टीप्लाई होगा, ये 16 से 16 कट जाएगा, आंसर आ जाएगा 10 into ten raise to power plus nineteen, या फिर मैं इसको 10 रेस टू पावर 20 लिख सकती हूँ। Clear? So answer will be जो गोविंद शाह ने दिया है बिल्कुल सही आंसर है कि 10 raise to the power 20 A बिल्कुल करेक्ट होगा। क्यों निकालना है क्या इसमें? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं। क्यू भी निकाल सकते हो एन इंटू ई करके, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, समझ आया? निकालना क्या है, वो टारगेट लेके चलना है पहले से, बेफालतू की चीजें निकालने की जरूरत ही नहीं है। अगर निकालने बैठेंगे तो बहुत ही ज्यादा देर हो जाएगी और बहुत ही ज्यादा टाइम लग जाएगा। हाँ जी प्राची, आपके कमेंट आ रहे हैं, आप बताइए क्या बोल रहे हो। बिल्कुल सही, A option is correct. Next question on your screen. Okay, Ghanshyam का भी सही था। Sad boy, Sandeep, left gamer, सबका सही आंसर है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। आइडेंटिफाई द सर्किट, ये 12.3 फिगर है, इसमें in which the electrical component have been properly connected. Electrical component have been properly connected, मतलब हमारे जो ये कंपोनेंट है वो अच्छे से कनेक्ट होने चाहिए, वो वाला सर्किट देखना है। मैं इनको देखूं, अगर मैं अलग-अलग सर्किट को देखूं तो ये साफ पता चलेगा ये एमीटर वोल्ट मीटर का ही खेल है। तो सबसे पहले एक चीज हमें हमेशा से पता होनी चाहिए, जो हमारा एमीटर होता है, यानी कि जिसका ये सिंबल आपको दिख रहा होगा सर्किट में, ये हमेशा सीरीज में कनेक्टेड होता है। किसमें? सर्किट में सीरीज में कनेक्ट होता है। दूसरी चीज है हमारे पास वोल्ट मीटर, जिसे आपको इस तरीके का सिंबल दिख रहा होगा जो यहाँ पर भी है, इसे कहते हैं हम वोल्ट मीटर। सबको पता है, किसी को बताने की जरूरत नहीं है। इसको हम कनेक्ट करते हैं पैरेलल में, ठीक है। इसको हम किसमें कनेक्ट करते हैं? पैरेलल में। इसी से बेस्ड है ये पूरा का पूरा ये पूरा क्वेश्चन कि मैम ये बताओ कि कौन से सर्किट में सही है, मतलब इनमें से कौन सा सर्किट सही है। एमीटर सीरीज में, इसमें एमीटर तो सीरीज में है लेकिन वोल्ट मीटर पैरेलल में तो नहीं है, तो ये तो नहीं होगा।
दूसरी चीज ये वाला देख लेते हैं, कौन सा देखें कौन सा देखें, अरे वाह ये रहा। इसमें एमीटर तो पैरेलल में है यार और वोल्टमीटर सीरीज में है, जो लिखा हुआ है उसके बिल्कुल अपोजिट, तो ये भी गलत है। अब हमारा इसमें वोल्टमीटर तो पैरेलल में है और एमीटर भी सीरीज में है, ठीक है भाई साहब। इसमें भी वोल्टमीटर पैरेलल में कनेक्टेड है और एमीटर सीरीज में कनेक्टेड है, ये भी ठीक है। अब इन दोनों में से अप्रोप्रिएटली प्रॉपरली कनेक्टेड कौन सा है ये देखना है। ये दोनों तो हमने रिजेक्ट कर दिए। अब हमारे पास बचते हैं दो ऑप्शन। कंप्यूटर जी जैसे आपको अमिताभ बच्चन आए हैं कि या आइए आपके दो ऑप्शन को फिफ्टी फिफ्टी वाली फिफ्टी फिफ्टी वाली लाइफलाइन यूज करके ये दोनों तो रिप्लेस कर दिए, मतलब ये दोनों तो हटा दिए। बचे अपने पास दो ऑप्शन जिसमें से ये जो कंडीशन है ये तो प्रूफ हो रही है। और अगर आप अब क्या करोगे, अब आपको पहचानना है कौन सा सर्किट सही है। सबसे पहले आप क्या करोगे, करंट दौड़ा लो पूरे सर्किट में। पॉजिटिव से करंट निकलता है, पॉजिटिव से करंट निकलता है, इस तरीके से एमीटर के पॉजिटिव से मिलता है और फिर नेगेटिव से निकलता है। हमेशा करंट का मोशन कहाँ से होता है, पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल से होता है, ठीक है। अगर इस सर्किट के लिए मैं करंट बनाना चाहूं तो करंट यहां से मूव हो रहा है, इधर चल रहा है, इधर चल रहा है, इधर चल रहा है। इसके पास तो नेगेटिव सिंबल आ गया और ये पॉजिटिव से फिर निकलेगा एमीटर के, घुसा नेगेटिव से पॉजिटिव से निकला। तो ये जो हमने ये कंडीशन लगाई है ये तो बिल्कुल ही रॉन्ग प्रूफ हो गई यार कि पॉजिटिव से करंट निकलता है, पॉजिटिव से करंट निकलता है, नेगेटिव में जाता है। अब तुम देखो ना, इसमें तो नेगेटिव से घुस रहा है, पॉजिटिव से निकल रहा है, ये तो कोई लॉजिक ही नहीं बना, तो ये तो गलत है। हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, third second option is correct. हाँ जी, सैड बॉय, पीयूष, महक, गोविंद, बिल्कुल well done well done well done. क्या सबको ये क्लियर हो गया? एक थम्स अप तो दे दो, एक थम्स अप तो दे ही दो यार। हाँ जी, पोलैरिटी गलत है। पोलैरिटी गलत का मतलब क्या है कि आपके पास जब आप करंट दौड़ा के देखोगे तो पोलैरिटी हमेशा गलत है इस वाले केस में, इसमें सही है। ये दो कॉन्सेप्ट आपके इस क्वेश्चन में यूज हो रहे हैं exactly. Is it clear to everyone? सब लोगों को आई होप अच्छे से समझ में आ रहा होगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the maximum resistance which can be made using five resistors of one by five ohm. ये है आपके एग्जाम्पलर का पांचवा क्वेश्चन। इसमें आगे बढ़ने से पहले एक बार एक चीज करते हैं, क्या आप तीन रेजिस्टर ले लो, तीन रेजिस्टर ले लो। जिसने मेरी क्लास ली होगी उसको तो इसका आंसर पता होगा और कमेंट सेक्शन में बता देगा। ये तीन मैंने रेजिस्टेंस ले लिए थर्टी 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 ओम के। मैं चार केस बना रही हूँ और इनको अलग अलग तरीके से जोड़ रही हूँ।
पहला केस, दूसरा केस, ये भी मैंने थर्टी, थर्टी ओम, थर्टी ओम। तीसरा केस क्या है आपके पास? हाँ जी पीयूष, आपने तो ली है क्लास, आंसर बताओ इसका। और फोर्थ केस है हमारे पास कि तीनों को पैरेलल में जोड़ दो। मुझे ये बताओ आप कमेंट सेक्शन में, क्या इन तीनों के अलावा कोई और तरीका है जिससे मैं इन तीनों रेजिस्टेंस को किसी भी सर्किट में जोड़ सकती हूँ? इन तीनों के अलावा कोई भी तरीका? अरे वेल डन, देखो सबने आंसर दे दिया यार, ये तो, ये तो कराने की जरूरत ही नहीं है अब। चलो फिर भी देख लेते हैं। ये तीन ही, ये चार तरीके पॉसिबल हैं कि इन्हीं चार के अलावा किसी भी तरीके से आप हमारे तीन रेजिस्टेंस को नहीं जोड़ सकते। इसका इक्विवेलेंट होगा तीस प्लस तीस प्लस तीस, क्या होगा नब्बे, क्योंकि ये सीरीज में जुड़े हैं तो सिंपल सम हो गया। इसका होगा one by thirty plus one by thirty that is two by thirty या फिर thirty by two. Thirty by two कितना होगा पंद्रह ओम, क्योंकि ये दोनों पैरेलल में थे। अब ये इसके साथ सीरीज में है तो थर्टी प्लस फिफ्टीन हमारे पास आंसर आ जाएगा फोर्टी फाइव ओम। जिसको ना समझ में आ रहा हो पूछ लेना, मैं दोबारा बता दूंगी। ये दोनों सीरीज में है तो इनका तो हो गया सॉरी सिक्सटी ओम। ये तीसरा जो है ये पैरेलल में है तो one by sixty plus one by thirty क्या आ जाएगा वन बाय सिक्सटी आ जाएगा हमारे पास ये, और ये टू, थ्री बाय सिक्सटी हमारे पास आ जाएगा वन बाय आर, तो आर क्या आ जाएगा sixty by three, twenty ohm. पहले केस में नब्बे, पैंतालीस, बीस, और अब इसमें देख लेते हैं one by thirty plus one by thirty plus one by thirty one by R, ये कितना हो जाएगा थ्री बाय थर्टी, ये हो जाएगा वन बाय आर, आर की वैल्यू क्या आ जाएगी टेन ओम। ये चार केस है, एक में नब्बे आ रहा है, एक में पैंतालीस आ रहा है, और एक में बीस आ रहा है, और एक में दस आ रहा है। मैक्सिमम किस में है? अच्छा ये सब धुआं में उड़ेगा, हम आपसे नहीं पढ़े हैं। सैड बॉय, मैंने क्या किया है, मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने बस तीन अपने रेजिस्टर मान लिए थर्टी ओम के, मैंने उनको इन चार तरीकों से कनेक्ट कर दिया ये देखने के लिए कि किस केस में मैक्सिमम आता है और किस केस में मिनिमम आता है। ठीक है, मैंने इनको फटाफट से सॉल्व कर दिया। आप एक बार अपनी कॉपी पेन उठाओ, इनका सीरीज कॉम्बिनेशन सॉल्व करके देखो। सिर्फ सीरीज और कॉम्बिनेशन में आर इक्विवेलेंट निकालना है, जो मैंने फटाफट से निकाल दिया क्योंकि हमें क्वेश्चन भी करना है। हमारे पास कंक्लूजन ये आया कि मैक्सिमम वैल्यू है 90 ओम और मिनिमम वैल्यू है 10 ओम। मैक्सिमम कब आएगा आपके पास आंसर, मतलब अगर आप तीन रेजिस्टर को किसी तरीके किस तरीके से जोड़ो कि आपका रेजिस्टेंस मैक्सिमम आए, मैक्सिमम आएगा सीरीज में।
और आप उन्हीं तीन रेजिस्टेंस को किस तरीके से जोड़ो सर्किट में कि मिनिमम आए, तो ये आएगा पैरेलल, पैरेलल में मिनिमम। ये तो मैंने तुम्हें तीन के लिए बताया है, ये मैंने तुम्हें आंसर तीन के लिए बताया। अगर तुम ऐसे पांच रेजिस्टर, दस रेजिस्टर, सौ रेजिस्टर, दो सौ रेजिस्टर भी ले लोगे ना, तो हमेशा अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाता है कि सौ रेजिस्टर को ये बताओ कि कौन से सर्किट में लगाएं कि मैक्सिमम आंसर आए, तो मैक्सिमम हमेशा सीरीज में आएगा, ठीक है। और वही सौ रेजिस्टर को किस तरीके से लगाएं कि मिनिमम आंसर आए, तो वो होगा पैरेलल, ठीक है। हाँ जी विष्णु विशु ले लिया आपका नाम, ठीक है। मैक्सिमम नाइंटी क्लियर है। तो अब क्या पूछा है आपसे कि पांच रेजिस्टर का यूज करना है और मैक्सिमम रेजिस्टेंस निकालना है। पांच रेजिस्टर है, वैल्यू दी हुई है वन पॉइंट फाइव ओम और मैक्सिमम मिनिमम मैक्सिमम निकालना है। तो मैक्सिमम के लिए मुझे पता है सीरीज है, तो सीरीज में पांच रेजिस्टर को लगा दो, तीन चार और पांच, इन सबकी वैल्यू one point five, one by five, one by five, one by five और वन बाय फाइव। इन सबको आर इक्विवेलेंट बताना है तो ऐड कर दो। तो मैक्सिमम के लिए हमें पता है कि सीरीज में लगाएंगे तो ही मैक्सिमम आएगा, सीरीज में लगा दिया, आंसर कितना आएगा five by five, that is one ohm, ठीक है, one ohm, D is the answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, यही सेम क्वेश्चन है, वन बाय फाइव रेजिस्टर ओम का ही रेजिस्टेंस है। अब मिनिमम रेजिस्टेंस बताना है। मिनिमम हमने किसमें निकाला, मिनिमम हमने निकाला पैरेलल कनेक्शन में, मतलब अब हमें इन पांचों को पैरेलल में लगा देना है, टू थ्री फोर फाइव, ये one by five, one by five ohm लगा लो। ओम मत लगाना भूलना, ओम मत लगाना भूलना, क्योंकि नंबर कट जाएंगे। ये यूनिट को छोड़ने से नंबर कटते हैं, ठीक है। सबका आंसर, मुझे किसी का आंसर ही नहीं दिख रहा इस क्वेश्चन के लिए, कहाँ गए सारे? फटाफट से वन बाय आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए क्या करोगे, one upon one by five plus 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 one two three four, एक रह गया, ठीक है, एक दो तीन, क्या हो जाएगा ये फाइव, क्योंकि ये पांच ऊपर चला जाएगा, five plus five plus five plus five plus five, that is twenty five. Twenty five किसकी वैल्यू हुई, वन बाय आर इक्विवेलेंट की, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू हो जाएगी one by twenty five ohm. Is it clear? किसी ने भी आंसर, ये सबने ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव शुरू कर दिया, ट्वेंटी फाइव कहां से आएगा भाई? ट्वेंटी फाइव आंसर आएगा वन बाय आर इक्विवेलेंट का। आर इक्विवेलेंट के लिए तो रिवर्स करोगे तो आंसर क्या आएगा, बी वन बाय ट्वेंटी फाइव। कहां गई सारी जनता? ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव चल रहा है अभी भी, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव।
घनश्याम दास ने बताया है, बिल्कुल सही। तनिषा ने, सैड बॉय ने अब बोला है, अब बताया है, ठीक है, क्लियर है। अगर इस क्वेश्चन में तो पांच रेजिस्टेंस दिया था, अगर मैं ऐसे दस रेजिस्टेंस कर दूं तो भी क्या करोगे? मैक्सिमम पूछा है, मैक्सिमम पूछा है तो सीरीज कनेक्शन, और अगर मिनिमम पूछा है तो पैरेलल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। The proper representation of the series combination of the cell obtain maximum potential is. Series combination बताना है। सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है सेल का, कि पहले का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव से जुड़ा होता है, मतलब पहले का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव से जुड़ा होना चाहिए, वो होता है सीरीज कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होता है कि दोनों के पॉजिटिव जुड़े हुए हैं, दोनों के नेगेटिव जुड़े हुए हैं, ठीक है, ठीक है, दोनों के पॉजिटिव जुड़े हुए हैं, दोनों के नेगेटिव जुड़े हुए हैं, ये होता है पैरेलल। अब तुमसे सीरीज पूछा है, सीरीज में क्या होता है, एक का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव से जुड़ा होता है, दूसरे का नेगेटिव दूसरे के पॉजिटिव से जुड़ा होता है। अब इस कनेक्शन में तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में ये लाइन ही मिसिंग है, और यहाँ पर तो क्या चल रहा है, आंसर गलत है। इनके बीच में भी ये लाइन मिसिंग है तो ये भी गलत है, ये भी गलत है। बैटरी को रिप्रेजेंट किससे करते हैं, एक बड़ा डंडा एक छोटा डंडा, इस तरीके से आप एक सेल को या बैटरी को रिप्रेजेंट करते हो। सेल ऐसे होता है और बैटरी कैसे बनती है, ऐसे ही बहुत सारी चीजें आपकी सीरीज कॉम्बिनेशन में जुड़ती हैं। तो ये दो ऑप्शन बच गए। अब देखो positive negative positive negative positive negative positive negative, ये दोनों एक सेल है, ये दोनों एक सेल है। रुको, ये तो घोच पोच हो रहा है, एक काम करते हैं दूसरे पेन से दिखा देते हैं। ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये एक सेल है और एक ये सेल है। इसमें ये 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 एक सेल है। इसका कनेक्शन देख लेते हैं। ये है positive negative negative positive negative positive positive negative. इसका पॉजिटिव और नेगेटिव, तो नेगेटिव और नेगेटिव आपस में जुड़े हैं, फिर इधर पॉजिटिव नेगेटिव, फिर इधर पॉजिटिव पॉजिटिव, तो ये आंसर गलत है। सीरीज कॉम्बिनेशन का आंसर कौन सा होता है? पॉजिटिव नेगेटिव, नेगेटिव से पॉजिटिव जुड़ा है, नेगेटिव से पॉजिटिव जुड़ा है, नेगेटिव से पॉजिटिव जुड़ा है, तो answer will be, answer one will be correct. बिल्कुल सही, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया। एक एक बच्चे ने ए ए ए आंसर, सबका करेक्ट आंसर है इसमें, सबका करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलो फिर नाइन्थ क्वेश्चन अत्यंत इजी क्वेश्चन है भाई।
सबसे इजी क्वेश्चन है, आंसर बता दो इसका। क्या कह रहा है ये question? Which of the following represent voltage. Voltage को इनमें से कौन सा रिप्रेजेंट करता है? वोल्टेज का फॉर्मूला लिख लेते हैं, आंसर जितने सबका आता है। किसने किया है आंसर? महक चरण ए आंसर बता रहे हैं यार बच्चे। चलो देखते हैं ए आंसर है या नहीं है। नहीं बेटा, ऐप पर नहीं है। वोल्टेज का फॉर्मूला होता है work done per unit charge. क्या ऐसा कुछ लिखा हुआ है इधर? Work done per unit charge तो नहीं है, charge into time, current charge, ये तो ये फॉर्मूला तो नहीं है। मतलब हमें इस फॉर्मूला को थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। चार्ज यानी कि चार्ज यानी कि क्यू, हमें फॉर्मूला पता है किसका? करंट का, I is equals to charge upon time. Charge की वैल्यू पुट कर दो करंट इनटू टाइम, तो वर्क डन और चार्ज की वैल्यू क्या पुट करेंगे? चार्ज यानी कि Q का होगा करंट इनटू टाइम। किससे? इस वाले फॉर्मूला से। फटाफट से work done divided by current into time put करो। आप मिलाकर देखो क्या आपका आंसर मिल रहा है, क्या आपका आंसर अब मिल रहा है? ये तो गलत है answer, work done into time नहीं, टाइम डिवाइड में आएगा, इनटू चार्ज गलत है। तो सही आंसर कौन सा हो गया? Work done upon charge into time. बिल्कुल सही, sad boy, left gamer, sad boy, हाँ, विष्णु, प्राची, संदीप, सबका आंसर सही है। ठीक है, is it clear to everyone? बहुत ही इजी क्वेश्चन था, कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए इसमें तो, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं थी। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ये रहा कंप्यूटर जी की तरह, जैसे वो बोलते हैं हमारे अमिताभ बच्चन जी, अमिताभ बच्चन की तरह करोड़पति खेलना है पेपर में। फटाफट से ये जो गलत गलत ऑप्शन है इन्हें एलिमिनेट करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ और सही आंसर पे पहुंच जाओ। क्या कह रहा है ये question? A cylindrical conductor of length L, uniform area of cross section A, has a resistance R. Length दिया है, यूनिफॉर्म एरिया दिया है, रेजिस्टेंस दिया है। Another another conductor of 2L length, resistance R and same material has an area of cross section. पहले वाले में रेजिस्टेंस दिया है, रेजिस्टेंस दिया है जी, और मैं उसकी वैल्यू लिख लेती हूँ R is equals to rho L by A. L ही दिया है ना, L दी है इसकी लेंथ और area of cross section A. Rho क्या है हमारी? रोहो है हमारी रेजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल।
हमें पता है बहुत ही अच्छे से कि रो किस पे डिपेंड करती है, सिर्फ मटेरियल पे डिपेंड करती है, साइज क्या है, लेंथ क्या है, उस पे डिपेंड नहीं करती है। तो अब आपने एक और कंडक्टर लिया है, उसकी लेंथ है टू एल, रेजिस्टेंस है आर, इसका भी रेजिस्टेंस आर है और इसका भी रेजिस्टेंस आर है। तो अब इसके लिए रेजिस्टेंस की वैल्यू लिखोगे, लेंथ हो गई टू एल, एरिया आपको फाइंड आउट करना है, एरिया को मैंने मान लिया ए डैश, उसके बाद आपका सेम मटेरियल है मतलब रोहो सेम है, तो यहाँ पर रोहो ही आ जाएगा। क्लियर है? R is equals to two rho L by A dash. निकालना क्या है? एरिया निकालना है ना, बस जो निकालना है उसको लेफ्ट हैंड साइड में रखो, बाकी सब चीजों को राइट हैंड साइड में ले जाओ, रो एल बाय आर। अब क्या करो, इस वाले पहली इक्वेशन से आर की वैल्यू पुट कर दो, पहली इक्वेशन से आर की वैल्यू पुट कर दो, तो क्या आएगी? आर रोहो एल, इधर से आर की वैल्यू आ गई rho L by A, rho L से रो एल कट जाएगा, हमारा ए डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये टू बचा, ये एरिया ऊपर आ जाएगा तो टू ए, तो आंसर क्या आ गया, टू ए आंसर आ गया, यानी कि C is the correct answer. Durjan Singh ने बिल्कुल सही, प्राची, विष्णु, चारण सिंह, हाँ मैम बिल्कुल आया। आज मैं अमिताभ बच्चन से मिलकर आई हूँ, इसीलिए आज तुम्हें अमिताभ बच्चन स्टाइल में पढ़ा रही हूँ। इलेक्ट्रिकल पावर पे अटक गए हैं कुछ लोग। इलेक्ट्रिकल पावर क्या होता है? Work done per unit time is defined as power, या फिर रेट ऑफ डूइंग वर्क। किसी काम को करने में कितना टाइम लगता है उसी को हम पावर कहते हैं। ठीक है, next question on your screen. बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन है, एग्जाम्पलर में तो इतना दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है, है ना? क्या कह रहा है next question? A student carries out an experiment and plot VI graph of तीन थ्री सैंपल ऑफ निक्रोम वायर। ठीक है, किसी एक स्टूडेंट ने एक्सपेरिमेंट कैरी आउट करा है और तीन सैंपल निकाले हैं और वीआई ग्राफ में प्लॉट किए हैं। एक का resistance R one, R two, R three. अब which of the following is true? Question में क्या है, क्या तीनों रेजिस्टेंस सेम है या फिर कोई ऐसा असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर है? चलो फिर ओम्स लॉ हमें पता है, ओम्स लॉ क्या है, V is equals to I R है, और हम जब V और I के बीच में ग्राफ प्लॉट करते हैं तो कुछ सीधी लाइन देता है, इस तरीके का लीनियर ग्राफ देता है। और जो इसकी स्लोप होती है, स्लोप ऑफ द ग्राफ, वो क्या देता है, R is equals to V upon I, वो देता है हमें रेजिस्टेंस।
स्लोप का मतलब क्या है कि ये एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है। अब आपको बहुत ही ध्यान देने वाली बात है कि आपकी वोल्टेज इधर है, करंट इधर है, ठीक है। मतलब अगर आपको आपकी स्लोप जो होती है वो क्या होती है, आई अपॉन आर है। आंसर बताओ इसका। R three is greater than R two और ग्रेटर देन आर वन। आर थ्री सबसे सबसे बड़ा होगा। क्यों? क्यों? क्योंकि उसकी स्लोप सबसे कम है। जब आप देखोगे ये स्लोप सबसे कम है, ये इससे ज्यादा है, ये इससे ज्यादा है। ये जो सबसे कम वाली स्लोप है, सबसे कम स्लोप का मतलब क्या है? सबसे कम स्लोप का मतलब क्या है, देख लेते हैं। आइए आपको ये ग्राफ, सॉरी ये ग्राफ जो आपके ड्रॉ किया हुआ है ये देगा क्या? क्या होती है स्लोप? स्लोप होती है y axis upon x axis. मतलब जो स्लोप देगी वो ये देगा। स्लोप क्या देगा आपका? आई बाय वी देगा इसका। इस ग्राफ का स्लोप आपको देगा आई बाय वी, और आई बाय वी क्या होता है? आई बाय वी होता है आपका वन अपॉन आर. तो स्लोप की वैल्यू क्या हो गई? स्लोप की वैल्यू हो गई वन बाय आर. जिसकी स्लोप सबसे कम है उसका रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि इनवर्सली रिलेशन है। जिसकी स्लोप सबसे कम है उसका रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा होगा, यानी कि आर थ्री की स्लोप सबसे कम है। देख रहे हो ना, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, सबसे कम एंगल किसके लिए है? आर थ्री के लिए है, इसीलिए आर थ्री की स्लोप सबसे कम होगी। तो आर थ्री का रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा, फिर आर टू का, फिर आर वन का। तो जिसने भी ये आंसर दिया था ना, R three greater than R two greater than R one is the correct answer. Ma'am हमको ये नहीं दिख रहा है कि क्लियर है कि नीचे जो है वो आर थ्री है या आर वन है। ये आर थ्री है, बता देते हैं जी, क्लियर होना चाहिए बस क्वेश्चन। ये है R three, R two, R one, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल सही। इसकी स्लोप आपको वन बाय आर दे रही है। स्लोप का फॉर्मूला होता है जो वाई एक्सिस पे चीज है डिवाइडेड बाय एक्स एक्सिस पे चीज। अगर मैं ऐसा कुछ ग्राफ बनाती तो स्लोप आपको v अपॉन आई देता, यानी कि डायरेक्ट रेजिस्टेंस देता। तो आपको ध्यान देने वाली बात क्या है कि एक्स एक्सिस पे एक्चुअली क्या है और वाई एक्सिस पे एक्चुअली में क्या है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अगर if the current I through the resistors is increased by hundred percent, temperature को एज्यूम करना है कि कांस्टेंट है, तो पावर डिसिपेशन कितना इंक्रीज होगा? इस क्वेश्चन का आंसर बताओ।
फटाफट से आंसर बताओ। सैड बॉय, दुर्जन, बताइए बताइए आंसर बताइए। स्वाति मैम की भी क्लास लगेगी, आप तब पूछ लेना डाउट, कोई बात नहीं बेटा। हंड्रेड परसेंट पावर का फॉर्मूला क्या होता है? पावर का फॉर्मूला होता है V into आई। हाँ जी बिल्कुल सही, क्योंकि आप देख रहे हो इसमें, इसमें आपको सिर्फ करंट चेंज करने के लिए बताया है और कोई चीज के बारे में आपने कुछ बोला ही नहीं है, तो मैं ये मान लेती हूँ वोल्टेज कांस्टेंट है, करंट बढ़ाया है तो वोल्टेज में कांस्टेंट मान लेती हूँ। तो एज हमारे पास जो ये, ओ, सॉरी, हमारे पास जो ये पावर है, हमारी अगर पावर, अगर करंट हमारा हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हो रहा है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने के कारण ये भी हमारा हंड्रेड परसेंट इंक्रीज होगा। ठीक है मैम, क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है, क्वेश्चन ट्वेल्व नहीं समझ आया, देख लो फिर क्या कह रहा है कि करंट को हमने हंड्रेड परसेंट इंक्रीज कर दिया। कोई कहता है टेन परसेंट इंक्रीज कर दो, कोई कहता है ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज कर दो, इसने क्या बोला हंड्रेड परसेंट इंक्रीज कर दो। हंड्रेड परसेंट इंक्रीज करने का मतलब क्या है, मान लो करंट पहले दो परसेंट था, करंट पहले दो परसेंट था, सॉरी दो एम्पियर था करंट, अब हमने इसको हंड्रेड परसेंट इंक्रीज करना है, इसका मतलब है hundred percent of two, hundred percent of two कितना होगा, hundred by hundred into two, यानी कि टू एम्पियर ही। मतलब पहले अगर दो एम्पियर था तो अब दो एम्पियर और बढ़ा दो, क्योंकि हंड्रेड परसेंट इंक्रीज करना है, टू का हंड्रेड परसेंट टू ही होगा, तो अब जो हमारा करंट होगा वो कितना हो जाएगा, फोर एम्पियर हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट इंक्रीज करने के बाद करंट हुआ फोर एम्पियर। अब पहले पावर थी कुछ टू वी, टू वी थी, अब आपने हंड्रेड परसेंट करंट इंक्रीज कर दिया तो अब आपकी पावर क्या हो गई, फोर वी। अगर करंट हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हुआ तो पावर भी तो हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हुई, पावर भी तो टू से फोर हो गई, पावर भी तो टू से फोर हो गई। वॉच की आवाज आ रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, वॉच को हटा देते हैं। ये है हमारा आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, दिक्कत नहीं लेनी है, लास्ट क्वेश्चन है, फिर आगे नेक्स्ट क्लासेस में करेंगे हम बाकी सारे क्वेश्चन। फटाफट से बताओ इसका आंसर क्या है, और कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो वो भी बताओ कि मैम ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया हमें।
कि मैम ये क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है, वो भी बताना है और इस क्वेश्चन का आंसर भी बताना है। क्या कह रहा है question? The resistivity does not change if, resistivity does not change if. Resistivity का फॉर्मूला क्या होता है? रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला क्या होता है? रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला होता है, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है रो एल बाय ए, और रेजिस्टिविटी क्या हो गया? आर ए बाय एल। लेकिन ये हमारा नेचर ऑफ मटेरियल पे डिपेंड करता है, ठीक है। और एक और फैक्टर है जिसपे ये डिपेंड करता है, दैट इज टेम्परेचर। अगर आप अपनी एनसीईआरटी की बुक खोल के देखोगे ना बेटा, तो आप एक चीज पाओगे कि जो आपको एक टेबल दी होगी रेजिस्टिविटी और मटेरियल की, कि कॉपर की कितनी रेजिस्टिविटी है, स्टील की कितनी है, निक्रोम की कितनी है, पेपर की कितनी है, सभी मटेरियल्स की आपको रेजिस्टिविटी दी हुई है। अगर आप अपनी बुक खोलोगे तो आप देखोगे ऊपर टेम्परेचर मेंशन है कि ये 25 डिग्री या 20 डिग्री सेल्सियस पे ये पूरी की पूरी टेबल है। मतलब कि आपकी जो रेजिस्टिविटी है वो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। लेकिन आपके लेवल के लिए हम एक चीज देखकर चलते हैं, क्या देखकर चलते हैं कि हम हमेशा हर एक चीज में इसको कांस्टेंट मान के चलते हैं, चाहे हम ओम्स लॉ पढ़ रहे हैं, चाहे हम रेजिस्टेंस पढ़ रहे हैं, चाहे हम रेजिस्टिविटी पढ़ रहे हैं। तो इन दो चीजों पे डिपेंड करती है। ये कह रहा है डज नॉट चेंज इफ, क्या कि कब रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगी। अगर नेचर ऑफ मटेरियल चेंज होगा तो भी चेंज हो जाएगी, टेम्परेचर चेंज होगा तो भी चेंज हो जाएगी। मटेरियल इज चेंज, नो, क्योंकि मटेरियल अगर चेंज हो गया तो रेजिस्टिविटी में डज नॉट चेंज नहीं आएगा, रेजिस्टिविटी चेंज आएगा। टेम्परेचर इज चेंज, ये भी नहीं, टेम्परेचर चेंज होगा तो रेजिस्टिविटी भी चेंज होगी। Both material and temperature change, ये जो डी लिख रहे हैं, मुझे एक बात बताओ, अगर आप क्वेश्चन पढ़ो ढंग से, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगर आपकी रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगी जब, अगर आपने मटेरियल और टेम्परेचर चेंज कर दिया तो रेजिस्टिविटी तो चेंज हो ही जाएगी, रेजिस्टिविटी तो चेंज हो ही जाएगी। तो ये आंसर भी गलत है। अगर आपने शेप ऑफ रेजिस्टर चेंज कर दिया ना तो आपकी रेजिस्टिविटी पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, तो आपकी रेजिस्टिविटी पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। कब कब जब आपका शेप ऑफ रेजिस्टर हमने चेंज कर दिया, ठीक है। So the answer is C. D answer क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपको क्वेश्चन में डज नॉट दिया हुआ है। अगर दिया होता कि चेंज कब होता है, जब होता है जब मटेरियल और टेम्परेचर दोनों चेंज हो जाते हैं।
ठीक है ना, क्लियर है? चलो फिर आज हमने तेरह क्वेश्चन कर लिए हैं एग्जाम्पलर के, which is a very nice thing. Next class में और बहुत सारे क्वेश्चन कर लेंगे एग्जाम्पलर के, क्योंकि एग्जाम्पलर तो इंपॉर्टेंट है यार, उससे तो करने ही है। ठीक है, चलो यार बिना टाइम वेस्ट करे अपने क्वेश्चन शुरू कर देते हैं, क्योंकि बेकार का टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है। सब लोगों को wish you a very good evening, जिसने भी मुझे गुड इवनिंग विश किया है, किसी का भी नाम रह गया हो तो सॉरी, मैं बिल्कुल बढ़िया हूं बेटा। आप लोग अपने हालचाल बता दो कमेंट सेक्शन में। हालचाल के साथ तो शुरू कर देते हैं पहला question, which is the most important question, क्योंकि इस क्वेश्चन में आपका आधे से ज्यादा एक पूरे लेक्चर का कंटेंट इंक्लूड हो गया इस चैप्टर, इस वाले क्वेश्चन में। पहला क्वेश्चन क्या है? I have invited my ten friends, thank you so much Ronit Yadav. अब देखते हैं आपके टेन फ्रेंड्स में से कितने फ्रेंड्स आते हैं। हाँ हाँ, साफिक शुरू हो चुका है यार, शुरू हो चुका है। Good evening Neha, good evening Sushant, good evening N A T one three zero four. और बताओ सब चंगा सी? इस क्वेश्चन का आंसर कौन करेगा? चाओ प्रियंका, चाओ कंप्यूटर जी की तरफ से भी चाओ, जल्दी से यार, मजा नहीं आ रहा, बच्चे ही नहीं है, पता नहीं थोड़े से बच्चों ने ज्वाइन कर रखा है, ऐसे थोड़ी काम चलेगा। अच्छा नमाज पढ़ने भी जाना है, जल्दी से यार कुछ क्वेश्चन करते हैं ऐसे यार, नमाज पढ़ लेना, लेकिन पहले फटाफट से हम ये पढ़ाई कर लेते हैं। कौन कौन से क्वेश्चन है? List the properties of magnetic line of force. जल्दी से सब लोग प्रॉपर्टी लिस्ट कर दो बेटा। सेक्शन की डिटेल्स मैं आपके तक पहुंचवा दूंगी, मुझे अभी पता नहीं है सागर की कब से नेक्स्ट सेशन स्टार्ट होने वाला है। इसी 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 मंथ से सब सेशन स्टार्ट होंगे, लेकिन डेट एग्जैक्टली मुझे नहीं पता, मैं आपको बता दूंगी। ठीक है, बिल्कुल सही यार। ये क्वेश्चन मैं हर एक क्लास में आते ही पहला क्वेश्चन यही कराती हूँ कि मुझे फटाफट से चारों की चारों प्रॉपर्टी लिस्ट करा दो। कौन कौन सी है चारों प्रॉपर्टी? पहली प्रॉपर्टी की बाहर तो जाती है नॉर्थ टू साउथ और अंदर साउथ टू नॉर्थ। इसी तरीके से है फील्ड लाइन की पहली property, outside north to south, inside south to north. पहली प्रॉपर्टी सबको याद हो गई। दूसरी भी कि वो क्लोज कर्व बनाती है, कुछ पूरा कर्व बनाती है, लूप भी बोल सकते हैं इसको। तीसरी property, no two magnetic field lines can intersect each other. Good evening Abhishek, hello बेटा, हेलो रुपेश। मैम मुझे आज तक ऐड नहीं करा, गलत हो रहा है यार, ये तो गलत हो रहा है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी कर देंगे, आप लोग अपना नंबर छोड़ दो यार, सबको ऐड कर देंगे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है आपकी the density of magnetic field line decrease decrease when the distance between the pole increases.
अब ये क्या प्रॉपर्टी है मैडम, आपने इस तरीके से तो बता नहीं रखी थी, ये ये हमने इस तरीके से बताई हुई थी कि ये जो क्राउडनेस है, क्राउडनेस से बताई हुई थी। दूसरी किस चीज से बताई हुई थी यार कि क्लोजनेस, कि जितनी पास पास लाइन होंगी वो उतना मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ को क्या करेगा, इंडिकेट करेगा। किसको इंडिकेट करेगा, अच्छे से लिख देते हैं, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ को। अपनी लैंग्वेज में भी बनाकर लिख सकते हो, जरूरी नहीं है जो मैम लिख के लाई है वैसे ही आंसर करना है। पहला क्वेश्चन सबको क्लियर, सबको रूल्स पता है क्लास के। जैसे ही जो चीज क्लियर हो जाए थम्स अप बड़ा सा। जैसे ही क्लास खत्म होगी अपने नंबर कमेंट सेक्शन में छोड़ देना, व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड कर दूंगी, ठीक है। हाँ हाँ, नमाज जरूरी, I can understand. Priyam good evening, good evening Priyam. Next question की तरफ क्या हम चल सकते हैं? किसी ने भी थम्स अप नहीं भेजा, डेंजरस गर्ल ने भेजा है बस। फोर्स इज ना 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 Tanvi, this is not the property, this is not the property की फोर्स मैक्सिमम पोल पर होता है, ये प्रॉपर्टी नहीं है। ओके यार गाइस, बाय बाय। जिसको भी नमाज पढ़ने जाना है, सॉरी इस टाइम पे आप लोग की क्लास लगी है, लेकिन नमाज पढ़ते ही वापस क्लास आके देख लेना, ठीक है। Next question, why two magnetic lines of force intersect each other, never intersect each other? दो मैग्नेटिक फोर्स लाइन की क्यों इंटरसेक्ट नहीं करती? It is an important question, जल्दी से आंसर करो यार। इलेक्ट्रिक मोटर अभी बताती हूँ, इलेक्ट्रिक मोटर का तो मैं तुम्हारे लिए एकदम लाइन टू लाइन लिख के लाई हूँ कि पेपर में किस तरीके से लिखना है। हाँ हाँ, आज निकिता मैम की क्लास होनी चाहिए थी, निकिता मैम की क्लास नहीं हो रही है क्योंकि निकिता मैम थोड़ी सी उनकी तबीयत खराब हो गई है, ठीक है। Good evening, good evening. Because of the do Sumiti का आंसर आया और देखो किसी का आंसर नहीं आया है क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर कोई दे ही नहीं रहा है। क्यों नहीं दे रहे हो भाई? क्या है इसका आंसर? मैग्नेटिक फील्ड लाइन ने अगर इंटरसेक्ट कर दिया इस पॉइंट पे तो क्या होगा? इस पॉइंट पे टेंजेंट दो बनेंगे क्योंकि दो कर्व है। दो टेंजेंट मतलब दो टेंजेंट मतलब दो डायरेक्शन, दो डायरेक्शन किसकी? फील्ड की। अब क्या ये पॉसिबल है? क्या ये चीज पॉसिबल है? No, it is not possible, it is not at all possible कि इसकी दो डायरेक्शन हो जाए।
कैसे लिखेंगे कि why don't two magnetic field line intersect each other? Because if they do intersect each other that means at that point there will be two direction of the magnetic field. बिल्कुल सही कहा अंशुल ने। अंशुल, सुमिति, हाय यूनिक बेटा, यूनिक गर्ल बेटा। और बाकी रुपेश का आंसर भी सही है, सत्यम का आंसर भी सही है, तन्वी ने तो स्पैम ही कर दिया है जो बिल्कुल सही आंसर है। प्रीति का भी ऑलमोस्ट सही आंसर है, बिल्कुल सही। कनिष्का, हाँ, बाकी सबका, सुमिति का भी, सुष्मिता का भी सही आंसर है, सुष्मिता बिशी बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है तन्वी शांत, तन्वी शांत, इतना बड़ा, इतना बड़ा। ठीक है, ऐप वाले बच्चे क्या कर रहे हो भाई, क्या हाल? बहुत ही बढ़िया है यार, ऐप वाले बच्चे बहुत बढ़िया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल ले। नेक्स्ट क्वेश्चन यार, ये क्वेश्चन है जबरदस्त जिसका हर कोई वेट कर रहा था। एक क्वेश्चन में पूरा मोटर निपटाने वाले हैं क्योंकि मोटर है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्वेश्चन मोटर से तो आना ही आना है। बिल्कुल सही यूनिक गर्ल। अब इसका आंसर करेंगे कि हम कैसे लिख सकते हैं प्रिंसिपल को, कंस्ट्रक्शन को, वर्किंग को। किसी ने भी अगर मोटर का मेरा सिंपल सा डायग्राम अभी तक नहीं देखा है तो हमारी चैनल पे मैंने एक शॉर्ट बनाया हुआ है। गुड गुड यार, चेतन आ गए हैं, वेल डन चेतन। चेतन के आंसर बहुत अच्छे होते हैं, चेतन आ गए हैं, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं यार, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि मोटर को आखिर लिखे कैसे। बहुत टीचर से पढ़ लिया, स्कूल में पढ़ लिया, डाउटनट में पढ़ लिया, चार पांच बार पढ़ लिया, मोटर काम कैसे करती है, लेकिन दिमाग में तो ये नहीं बैठ रहा कि आंसर किस तरीके से लिखें। आंसर लिखने के लिए आ जाओ यार, यहाँ पर हम लोग आज लिखने वाले हैं आंसर। आंसर में हमारे पास एक और मेन इंपॉर्टेंट चीज होती है डायग्राम। अब ये डायग्राम कैसे बनाए, मोटर का डायग्राम ही इतना हार्ड है। जिसने नहीं देखा मेरा वो वाला शॉर्ट जिसमें मैंने आपको सिंपल सा डायग्राम बनाने के लिए सिखाया है, जल्दी से इस क्लास के खत्म होने के बाद इसी चैनल पे शॉर्ट है मोटर का सिंपल सा डायग्राम, उसको देख लेना। नहीं तो मैं इस क्लास में भी थोड़ा सा बता ही दूंगी यार, शॉर्ट में भी बढ़ा देना views. Like, share, comment and subscribe please कर दो भाई, नए बच्चे कर दो कर दो, ठीक है। उसके बाद पहली बात आती है प्रिंसिपल की। प्रिंसिपल सबको क्लियर होना चाहिए, कोई भी गलत प्रिंसिपल नहीं बोलेगा, कोई भी ये नहीं बोलेगा कि मोटर का प्रिंसिपल होता है कि वो मैकेनिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। जिसने भी ये प्रिंसिपल लगा, जीरो अंडा मिलेगा, जीरो, ये इतना बड़ा जीरो दे देगा आपको एग्जामिनर। प्रिंसिपल क्या है? प्रिंसिपल है कि जब भी हमारी करंट कैरिंग कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में रखा होता है वो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है। और उस फोर्स की डायरेक्शन कैसे बताते हैं हम? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से बताते हैं। प्रिंसिपल सबको क्लियर है? सबको क्लियर होना चाहिए। हेलो बेटा, हेलो सूरज, रिया, सबको हेलो, अब बिग बिग हेलो। प्रिंसिपल सबको क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर कट हमारे टिप्स पे होना चाहिए प्रिंसिपल कि प्रिंसिपल क्या है मोटर का। मोटर का सीधा साधा प्यारा सा बहुत ही बेचारा सा ये प्रिंसिपल है जिसको बच्चे लिखाते हैं प्रिंसिपल है मोटर का। हाँ देखो लिख दिया, कनिष्का ने लिख दिया, कनिष्का ने लिख दिया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मैकेनिकल एनर्जी में बदलता है। ये प्रिंसिपल नहीं है, नहीं है, नहीं है। प्रिंसिपल क्या है? प्रिंसिपल है कि जब भी आप कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे इट विल एक्सपीरियंस फोर्स। क्या current carrying conductor experience is a force when placed in a magnetic field. एक और बात बता देती हूँ स्क्रीनशॉट लेने वालों, मैं काम करूंगी ना यार, ये पीडीएफ शेयर करवा दूंगी, क्या दिक्कत है? कोई जरूरत नहीं है, कोई भी जरूरत नहीं है यार, ठीक है। नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट चीज देख लेते हैं। अब ये इसके कंस्ट्रक्शन का पार्ट है। कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले आती है आर्मेचर कॉइल या कॉइल। आर्मेचर कॉइल को आर्मेचर कॉइल क्यों बोलते हैं? बस ये जो बीच में जिस कॉइल को हमारा मन है ना रोटेट कराने का, जिसका हमारा मन करता है कि इसको रोटेट करा दूंगी, ये यही है आर्मेचर कॉइल, इसी को बोलते हैं आर्मेचर कॉइल। नहीं नहीं, मुंबई बोर्ड के लिए सेम क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे ऑब्वियसली, बट इंपॉर्टेंस इस क्वेश्चन की उतनी है क्योंकि मोटर तो सभी बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। दूसरा क्या है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड। जो इधर ये जो मैग्नेट लगाते हो नॉर्थ और साउथ लिख के, इसके लिए दो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड चाहिए। फिर चाहिए स्प्लिट रिंग। स्प्लिट रिंग क्या करती है, एक पूरा रोटेशन कराने में हेल्प करती है। ये पूरा रोटेशन किस तरीके से होता है? ये पूरा रोटेशन होता है कि ये क्या करती है, रिवर्स कर देती है, कम्यूटेटर की तरह एक्ट करती है। लास्ट है हमारे पास ब्रशेस। ये ब्रशेस क्या करते हैं, कम्यूटर के टच में रहते हैं और कांस्टेंट करंट प्रोवाइड करते रहते हैं। ये चीज क्लियर है? प्रिंसिपल अगेन बता दूं, प्रिंसिपल सुन लो। प्रिंसिपल क्या कहता है कि जब भी एक कंडक्टर, लेकिन कंडक्टर कैसा, करंट उसमें अंदर करंट बहता हुआ, कैसा कंडक्टर रुपेश, वैसा कंडक्टर जिसमें करंट बह रहा हो, उसको घुसा दो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर करंट कैरिंग कंडक्टर को रख दिया तो वो जो कंडक्टर है वो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। और उसका फोर्स निकालेंगे कैसे, लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल से निकालेंगे। लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल क्या है, लेफ्ट हैंड की उंगलियों को इस तरीके से स्ट्रेच करोगे। अब अगर किसी ने ये स्ट्रेच कर दिया ना, पेपर में इतने दिन रहे हैं, कोई फायदा नहीं है।
अगर किसी ने ऐसे स्ट्रेच कर दिया, कैसे स्ट्रेच करोगे? ऐसे ऐसे करना है। कहोगे मैम ये भी तो 90 डिग्री है, नहीं करना ऐसे ही है, स्ट्रेच स्ट्रेच ऐसे ही करना है, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए, होएगी ही नहीं। लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल में इस तरीके से कर दो और अपने अंगूठे को कहो कि तू फोर्स देगा, फोर्स। जब तुम किसी को थम्स अप दिखाते हो तो वो फोर्स देता है, फोर्स देना हो गया ना, बिल्कुल सही। उसके बाद आपकी फर्स्ट फिंगर, यानी कि फर्स्ट फिंगर और इंडेक्स फिंगर कुछ भी बोल दो, ये देगा मैग्नेटिक फील्ड। तीसरी फिंगर आपको बताएगी करंट की डायरेक्शन, बताएगी नहीं, इसको आपको बताना पड़ेगा करंट की डायरेक्शन किसको, मिडिल फिंगर को। फर्स्ट फिंगर को आपको करना पड़ेगा क्या, हाँ फादर मदर चाइल्ड। पहली फिंगर को आपको करना पड़ेगा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, थंब को करना पड़ेगा फोर्स, फोर्स थंब फोर्स दे देगा कि कौन सा फोर्स है। सबको क्लियर हो गया। दूसरी चीज हमको क्या करनी है, अब सिंपल सा डायग्राम बनाना है। अब जिसने भी मेरा शॉर्ट देखा है डायग्राम का, वो मुझे एक थम्स अप दे दो। इतना अच्छा शॉर्ट बनाया है मैम की थोड़ी तारीफ कर दो। क्यों रिया, सोशल साइंस की क्लास क्यों देखने जा रहे हो, फिजिक्स में पास नहीं हो ना आपने? मोटर का डायग्राम बता रही हूं, लेकिन डायग्राम में देखो मैंने एक शॉर्ट के फॉर्म में भी बताया हुआ है, लेकिन फिर भी मैं कर रही हूं। हाँ, यूनिक गर्ल ने जो बताया है वो ये है, फादर मदर चाइल्ड, इससे याद कर लो, फादर मदर चाइल्ड। फादर का एफ ले लो, मदर का एम ले लो, चाइल्ड का सी ले लो। फोर्स कौन सा फिंगर देगा, कौन सा, थंब। ऊपर से नीचे से शुरू करो, मैग्नेटिक फील्ड, ये कौन सी फिंगर देगी, फर्स्ट फिंगर यानी कि इंडेक्स फिंगर। आपके पास तीसरी चीज बची है सी फॉर करंट, ये देगी आपकी मिडिल फिंगर। मोटर का सिंपल सा डायग्राम क्या करेगा? बाय बाय मैम, कहाँ जा रहे हो रुपेश आप? मैम शॉर्ट में प्रिंसिपल तो मैंने तीन चार बार बता दिया रुपेश आपको। शॉर्ट में प्रिंसिपल इतना है, a current carrying conductor when placed in a magnetic field experiences force. Simple सा, बिल्कुल सिंपल सा हमारे पास ये वो है, क्या है, बिल्कुल सिंपल सा प्रिंसिपल है। फटाफट आ जाओ, हम बनाते हैं। क्या बोल रहे हैं, रेड मार्कर दिख नहीं रहा है क्या मैम? मैंने देखा वो रेड मार्कर से आपने, है ना, रूबी ने देखा है, थैंक्स।
ठीक है, जल्दी से देखते हैं यार। एक डब्बा बना दो बीच में, एक डब्बा इस तरीके से साइड में, डब्बे को बंद करने के लिए नीचे ले आओ, दो हाफ रिंग बना दो, दो हाफ फिर से रिंग बना दो, मतलब दो हाफ हाफ रिंग बना दो, रिंग को कॉइल से जोड़ दो, रिंग के साइडों में ब्रशेस लगा दो, एक और डब्बा कर दो, डब्बे में डब्बा बताया था ना, डब्बे में डब्बा, डब्बे में डब्बा, और इस लास्ट वाले डब्बे को जोड़ दो बैटरी से। इससे सिंपल डायग्राम कहीं देखा है क्या मोटर का? इससे ज्यादा सिंपल डायग्राम आप बना ही नहीं सकते और पेपर में इससे कम टाइम कंज्यूमिंग है ही नहीं, है ना। फटाफट से लेबलिंग कर देते। पहले ये बताओ सिंपल है ना, ये सिंपल है ना? बिल्कुल सिंपल होना चाहिए ये तो। डब्बे में डब्बा और डब्बे में मिठाई भर दो, बिल्कुल सही बात। फटाफट से labelling, north south A B C D हमारे पास कॉइल, ये हो गई हमारे पास ring, split ring, R one R two, B one B two brushes, ये हो गई बैटरी। लास्ट चीज जो आपको दिखानी है वो दिखानी है करंट की डायरेक्शन। पॉजिटिव से, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, पॉजिटिव से नेगेटिव जाएगा आपके पास करंट। ये हो गया आपका प्यारा सा डायग्राम पूरा। और, और इंप्रेस करना है टीचर को, बी वन बी टू के आगे ब्रशेस लिख दो, आर वन आर टू के आगे स्प्लिट रिंग लिख दो। किसी को नोट करना है, साइड हो जाऊं, स्क्रीनशॉट लेना है, जल्दी से ले लो इस डायग्राम का स्क्रीनशॉट, इतना इजी सा डायग्राम है। थैंक्स मैम, अब मैं जा रहा हूं। क्यों जा रहा है सूरज? ये सारे बच्चे क्लास छोड़ के क्यों भागते जा रहे हैं? हाँ जी, ले लिया स्क्रीनशॉट, बन गया डायग्राम, आगे वर्किंग पे चल लें। अगर क्वेश्चन में अंकित पूछा हुआ है वर्किंग तो लिखना पड़ेगा। Ma'am Fleming left hand rule समझा दीजिए। ये रहा आपका फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। जब भी आप अपने थंब को, यही है फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, अपना उल्टा हाथ अपने फोन के आगे कर लो, अपने अपने उल्टे हाथ पकड़ लो इस तरीके से, अपने उल्टे हाथ की उंगलियों को ऐसे एक दूसरे से परपेंडिकुलर कर लो, खींच लो। फिर से बता रही हूं, इस तरीके से कोई नहीं करेगा, मेरे से तो देखो हो भी नहीं रहा है, इस तरीके से कोई नहीं करेगा क्योंकि it is a wrong way, correct way is this तरीका कि आप इस तरीके से अपनी तीनों उंगलियों को कर लो। भाई मेवाती छोरा, ये कौन है?
इस तरीके से अपनी तीनों उंगलियों को स्ट्रेच कर लिया एंड स्ट्रेच करने के बाद आपकी तीन उंगलियां हैं, थंब, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर। आपका थंब कहां पर इंडिकेट करेगा? आपका थंब इंडिकेट करेगा फोर्स की डायरेक्शन में। जब आप अपनी इंडेक्स फिंगर को करोगे किसमें? मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में। अपनी मिडिल फिंगर को करंट की डायरेक्शन में, आपका थंब आपको फोर्स दे देगा। और कौन सा फोर्स देगा? फोर्स देगा जो कि आपके पास उस कंडक्टर पर लग रहा है जिसमें करंट भी बह रहा है और उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड भी है। अब अगर किसी और को भी फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल समझना है तो मोटर की हेल्प से समझ लेते हैं। मोटर तो है ही अपने पास, मोटर में तो आएगा ही आएगा ये question. They are mutually perpendicular, बिल्कुल सही कहा सुमिति ने, ठीक है। अब आप मुझे बताओ कि हमारी डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है? ये अंदर जा, चला गया। क्या होती है हमारे पास direction of magnetic field? Direction of magnetic field होती है north to south, north to south होती है। मतलब अगर मैंने अपनी तीनों उंगलियों को इस तरीके से स्ट्रेच कर लिया तो मुझे अपनी जो फर्स्ट फिंगर है दैट इज इंडेक्स फिंगर, उसको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में करना है। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मैंने अपनी फर्स्ट फिंगर को कर लिया, लेकिन मुझे अपनी मिडिल फिंगर को कहां पर करना है? करंट की डायरेक्शन में। मैंने अपनी फर्स्ट फिंगर को कर लिया है किधर? मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में। करंट की डायरेक्शन में मिडिल फिंगर को करने के लिए इसको इस तरीके से घुमा दूंगी तो मेरे पास तीनों उंगलियां कुछ इस तरीके से आ जाएंगी। ये रही करंट की डायरेक्शन, ये रही हमारी फील्ड की। मेरा थंब नीचे की तरफ डायरेक्ट कर रहा है, ये देखो थंब नीचे की तरफ डायरेक्ट कर रहा है, ये रही थंब की डायरेक्शन। तो हमारी फोर्स ए बी पे कहाँ लगेगी? नीचे की तरफ। अब यही सेम चीज सीडी में लगा दो। सीडी में जब आप लगाओगे तो इस तरीके से आपके पास करंट आ जाएगा। ये रहा करंट, करंट नीचे, मैग्नेटिक फील्ड इधर, थंब कहाँ डायरेक्ट कर रहा है? आउट ऑफ द पेपर, कुछ इस तरीके से। मतलब कॉइल की एक साइड पे नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है, एक साइड पे ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि आपकी कॉइल को रोटेशन मिल गई है, रोटेशन मिल गई है हाफ हाफ रोटेशन तक। पहले देख लेते हैं कि इसको किस तरीके से लिखना है, किस तरीके से लिखना है। लेफ्ट हैंड का डायग्राम बता दो। लेफ्ट हैंड का तुम्हें तो मैं लेफ्ट हैंड लाइव दिखा रही हूँ, लेफ्ट हैंड तो मैं तुम्हें लाइव दिखा रही हूँ। हाँ भाई, गुड इवनिंग अनुराग, सुशांत।
ठीक है, आ जाओ। ये कुछ वर्किंग है यार, कुछ इस तरीके से हम वर्किंग को लिख सकते हैं, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है अब ले सकता है। क्या लिखना है, सबसे पहले फिगर को कर देना है डिस्क्राइब। पूरे पहले पैराग्राफ में हमने सिर्फ फिगर को डिस्क्राइब करा है कि कहां पर हमने रिंग, कहां पर हमारी आर्मेचर कॉइल है, नाम क्या है आर्मेचर कॉइल का, A B C D, north and south pole है मैग्नेटिक फील्ड का, उसको बताया है। Ends of the coil are connected to the two half split ring. ये जिस तरीके से डायग्राम बनाया है पहले पैराग्राफ में हमें सिर्फ वही लिखना है। The external conducting edges of P and Q can touch the two conducting stationary brushes. पहला अगर आपको, पहला अगर आपको पैराग्राफ स्किप भी करना है, ऐप वालों को दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है, जिनके पास स्क्रीनशॉट का ऑप्शन नहीं है, आप लोग बस एक काम करना, मैं आप लोग को पूरी की पूरी पीडीएफ दे दूंगी, ठीक है। अच्छा, प्रिंसिपल शॉर्ट में राइट करना बता देती हूँ यार, पहले रुपेश को प्रिंसिपल बता देते हैं। चलो ये रहा प्रिंसिपल, लिखो। When a current carrying conductor placed in a magnetic field, it, it experiences a force. Clear है अब? अब रुपेश को क्लियर हो जाना चाहिए। ये रहा आपके पास principle, principle of motor. I hope it is clear now. मैं अब मूव ऑन कर रही हूं आपके प्रिंसिपल से, हम वर्किंग करते हैं। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन भी बता दूंगी, शांत हो जाओ, थोड़ा सबर सबर। मैम आपने ग्रुप में ऐड नहीं किया, ग्रुप ग्रुप में ऐड कर दूंगी, जैसे ही क्लास खत्म होगी तब मुझे नंबर दे देना, मैं नंबर नोट कर लूंगी, ठीक है। मेरी टर्म वन में परसेंटेज जान के क्या करोगे यार, हमारे टाइम पे टर्म वन नहीं होता था, term 2 नहीं होता था, सीधे एग्जाम्स होते थे। मेरे टेंथ में आए थे 9.6 सीजीपीए। हाँ जी शिवांशी आदित्य, मैं कोई दुश्मनी नहीं है यार, किसी से भी दुश्मनी नहीं है। बताओ क्या पूछना है आप लोगों को। पेपर में लाइव थोड़ा बताना है ma'am. Left hand Fleming rule का विवेक आपको डायग्राम कोई नहीं पूछेगा पेपर में।
लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल का डायग्राम क्या करोगे बना के, हाथ थोड़ी पूछेगा, डेफिनेशन पूछेगा। सिंपली सिंपली जो भी डेफिनेशन पूछेगा आप लोग लिख दोगे कुछ इस तरीके से कि when you stretch your left hand three fingers in perpend मतलब perpendicularly, mutually perpendicular to each other, then your thumb will direct into the force, when your index, index finger will direct into the magnetic field and your middle finger will direct into the current direction. ठीक है, लास्ट पैराग्राफ में आपका इस तरीके से पूरी की पूरी वर्किंग एक्सप्लेन करी हुई है। किस तरीके से, पहले उसने बता दिया कि हाफ रोटेशन होगा, कि एबीसीडी कॉइल में एबी में नीचे फोर्स लगेगा, एबी पुशेस डाउनवर्ड, लेकिन सीडी में अपवर्ड लगेगा। थस द कॉइल क्या करेगी, एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी। अब क्या होगा उसके बाद, हाफ रोटेशन के बाद जो आपकी स्प्लिट रिंग्स है वो क्या कर देंगी, जो स्प्लिट रिंग्स है वो आपका करंट रिवर्स कर देंगी। करंट रिवर्स करने के बाद आपके पास फिर से क्या होगा, एबी में तो अपवर्ड लगेगा और सीडी में डाउनवर्ड लगेगा, जिसकी वजह से आपकी पूरी एक एंटी क्लॉकवाइज वाली, आपकी पूरी एक एंटी क्लॉकवाइज आपकी डायरेक्शन ऑफ दिस कॉइल, ये जो बीच में कॉइल रखी है पूरी हो जाएगी। ठीक है, क्लियर है? अच्छा, मैं व्हाट्सएप नंबर लिख दूं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। शांत हो जाओ आप, रिपीट प्लीज रिपीट बेटा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही चल रहे हैं राशिद भैया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही चल रहे हैं, आप कहाँ खो रहे हो? नेक्स्ट क्वेश्चन जिसको रिपीट करना है बेटा, ये मोटर का पूरा का पूरा वर्किंग है, ये बस लिख रखा है, मैंने अभी एक्सप्लेन कर दिया है कि ये रहा आपका डायग्राम। डायग्राम में पहले फोर्स नीचे लगेगा लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल लगा के, सीडी पे ऊपर लगेगा। जैसे ही हाफ रोटेशन आ जाएगी, हाफ रोटेशन का मतलब है सीडी उठ के यहाँ आ जाएगा, एबी उठ के यहाँ आ जाएगा। पहले हमारा B1 और R1 कनेक्टेड थे, दूसरे रोटेशन में B1 और R2 कनेक्टेड हो जाएंगे, मतलब उल्टा हो जाएगा कनेक्शन। उसके बाद जब इसमें करंट फ्लो करेगा तो उसकी वजह से सीडी पे फिर डाउनवर्ड, <coughs> सॉरी सीडी में डाउनवर्ड लगेगा और एबी में अपवर्ड लगेगा, जिसकी वजह से आपका एक कंप्लीट रोटेशन पूरा हो जाएगा इस कॉइल का। ठीक है, चैप्टर ट्वेल्व के भी करा दूंगी। ठीक है बेटा, मैंने बोला क्लास स्टार्ट होने से पहले ही बोला राशि, नेक्स्ट जो इसका एपिसोड होगा उसमें हम लोग इलेक्ट्रिसिटी के सारे मेन न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं। अच्छा, एग्जाम हो गया है आपका, तो आपका सोशल साइंस का है। ठीक है बेटा, आपको कॉमर्स वाला ओपी करो। ओह, पहले टेंथ तो पूरी कर लो फिर ही कर लेना कॉमर्स। कॉमर्स नेक्स्ट चीज है आपकी, what is an electromagnetic electromagnet, write two uses of electromagnet. कहां गया क्वेश्चन? अरे ये रहा इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या है, हम लोगों ने कल डिस्कस किया था कि हम सोलेनॉइड को इलेक्ट्रोमैग्नेट बना सकते हैं। सोलेनॉइड को इलेक्ट्रोमैग्नेट कैसे बना सकते हैं? हम इस सोलेनॉइड में बीच में एक आयरन कोर रख देंगे। क्या रखेंगे? आयरन कोर रख दिया, इसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया। बनाई थी ना कल सिंपल डायग्राम लास्ट वाले लेक्चर में। ये है सिंपल डायग्राम हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेट का। इसके दो यूजेस बताए थे, एक यूज तो क्या ही है, एक यूज सिंपल हम मोटर में यूज करते हैं। लास्ट क्लास में दूसरा भी बनाया था, कौन सा, कि जेसीबी का जो एंड होता है ना, जेसीबी का ऐसे क्लॉ वाला हाथ होता है ना, उस क्लॉ में हम लगा देते हैं ये वाला इलेक्ट्रोमैग्नेट। उससे क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेम्परेरी मैग्नेट है। जब भी उसको कोई ऐसी लोहे की भारी चीजें उठानी होती है, ये अपने आप को मैग्नेट बना लेता है और नीचे से लोहे वाली चीजों को उठा लेता है और वो स्क्रैप को कर देता है इधर से उधर। ठीक है, यही है कि आपके पास it is a type of magnet. कैसी मैग्नेट है ये? टेम्परेरी मैग्नेट है, टेम्परेरी मैग्नेट। नेक्स्ट चीज कि आपके पास magnet in which the magnetic field produced by the electric current. क्या बन, कब बनती है? जब तुम सोलेनॉइड से करंट को पास करते हो, it behave as a magnet और उसको इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। यूजेस क्या है? It is a temporary magnet made of soft iron and works like a solenoid. बिल्कुल सही है सुमिति का आंसर भी। ठीक है, कौन से यूजेस है? पहला मोटर और जनरेटर में, दूसरा हैवी चीजों को उठाने के काम आ जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का क्वेश्चन। कहाँ गया हमारा वो स्टूडेंट जो तब से इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म बता दो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन बता दो, आ गया है। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है क्या? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन एक सिंपल सा है हमारे पास चीज, जो हमारा लास्ट टॉपिक है। लास्ट टॉपिक क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या है? तुम अब अपनी सोलेनॉइड को सोलेनॉइड रखो, लेकिन अब की बार अपनी सोलेनॉइड में गैल्वेनोमीटर लगा दो, बैटरी मत लगाओ। अब तुम कहोगे कि करंट कहां से आएगा, कैसे आएगा? भाई हमारे ऑस्ट्रेड आया था 1820 में, ये नाम था ऑस्ट्रेड नाम का बंदा। इसने एक एक्सीडेंट क्या करा, इसने देखा कि जब भी तुम करंट पास करा रहे हो अपने सर्किट में, सर्किट में से इसने करंट पास कराया, और ये रहा आपका, कैसे भी पास करा दो, बल्ब लगा दो, कुछ भी कर दो, करंट ही पास कराना है। इसने इसके पास एक कंपास रख दी, तो कंपास ने एक डिफ्लेक्शन शो करी, ये रही कंपास, इसने डिफ्लेक्शन शो कर दी। कब? जब तक करंट बह रहा था। जैसे ही करंट बहना बंद किया तो इसकी डिफ्लेक्शन बंद हो गई। तो फेराडे ने कहा मैं भी आऊंगा, मैं भी करूंगा जो इसने इतनी बड़ी खोज करी है, लेकिन मैं उल्टी खोज करूंगा। क्या कहा फेराडे ने? अब मैं क्या करता हूं, ऑयस्टेड ने तो करंट से मैग्नेटिज्म निकाला था, मैं मैग्नेट से करंट निकाल के देखता हूं। मैग्नेट रख दी, कुछ नहीं हुआ, बेचारा गुस्से में आया, गुस्से में इसको फेंक के मारा कि नहीं हो रहा, मेरे से नहीं हो रहा। जैसे इसने फेंक के मारा यार, इसमें जो था गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन शो कर दी। इसने कहा ये क्या हुआ, उसने फिर देखा, इधर उधर घुमा के देखा, तो उसने देखा जब तक ये जो फील्ड एसोसिएटेड था इसको मैं चेंज करता रहा तब तक तो मेरे पास करंट आता रहा, जैसे ही मैंने इसको स्टॉप कर दिया तब करंट नहीं आ रहा। मतलब क्या था कि उसको चेंज करना पड़ा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। जिसने क्वेश्चन पूछा था मुझे लगता है वो भाग गया है। क्या है, write two ways to induced current in a coil. अब इस कॉइल में करंट इंड्यूस करने के दो तरीके कौन कौन से हैं, हमें क्या करना है? बिल्कुल सही कहा आपने, by keeping it stationary. Sumiti no, your second option is very much wrong. नहीं, नॉट स्टेशनरी रखने से तो कोई करंट आएगा ही नहीं, स्टेशनरी तो रखना ही नहीं है, क्योंकि डिफ्लेक्शन तब आ रही है जब इससे एसोसिएटेड फील्ड चेंज हो रहा है। एसोसिएटेड फील्ड जब तक चेंज होता रहेगा, what is induce current? Induce current education बेटा यही है कि आपके पास इंड्यूस का मतलब होता है पैदा करना, इंड्यूस का मतलब होता है पैदा करना। किससे? आपने मैग्नेट से करंट पैदा करा है। Sumiti, first option is not correct, you can not keep it stationary. दो तरीके क्या हैं, आपको बस एक काम करना है, मैंने नीचे दोनों तरीके दिखा दिए हैं, आपने बस एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड चेंज करना है। मतलब मैग्नेट स्टेशनरी हो या कॉइल स्टेशनरी हो उससे नहीं होगा इंड्यूस्ड। या तो मैग्नेट को मूव करा दो या कॉइल को मूव करा दो, यही दो तरीके हैं जिससे मैग्नेटिक फील्ड चेंज होएगा। एजुकेशन बता चुकी हूँ बेटा मैं answer, what is induce current. Induce current क्या है कि करंट को पैदा करना, तुम करंट को प्रोड्यूस कर रहे हो किससे? मैग्नेट से। पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की डेफिनेशन बता दी है कि आपको इलेक्ट्रिक करंट पैदा करना है मैग्नेट से। ठीक है, दो तरीके। सुमिति क्लियर है, स्टेशनरी नहीं रखना है। हेलो प्रमीत, हेलो ठाकुर जी। स्टेशनरी नहीं रखना है, कैसे रखना है? या तो बार मैग्नेट को टुवर्ड्स या अवे मूव करा दो या कॉइल को मूव कराते रहो पोल से। Is it clear? कौन से दो तरीके हैं जिनसे करंट इंड्यूस हो सकता है? दो तरीके, या तो कॉइल को मूव कराओ या फिर अपने मैग्नेट को मूव कराओ। स्टेशनरी वर्ड मत लिखना, स्टेशनरी जैसे ही लिखोगे मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन नाम की चीज आपकी दुनिया से गायब हो जाएगी, क्योंकि स्टेशनरी नहीं रखना है, चेंजिंग रखना है फील्ड को। आसपास के फील्ड को चेंज तभी रख सकते हो जब आपके पास या तो मैग्नेट मूव करेगी या कॉइल मूव करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यार जिसने भी लाइक नहीं करा है प्लीज लाइक तो कर दो एटलीस्ट। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ चलो। Name and state the rule used to determine the direction of magnetic field produced around a straight current carrying conductor. ये है स्ट्रेट वायर, इस कंडक्टर में आपको करंट की डायरेक्शन दी हुई है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालनी है। Determine the direction of magnetic field. अब आप कौन सा रूल यूज करोगे इसके लिए? डिफ्लेक्शन क्यों हुई? डिफ्लेक्शन होने का तो रीजन एक ही है बेटा। डिफ्लेक्शन क्यों आती है? डिफ्लेक्शन आती है हमारी कि करंट इंड्यूस हो रहा है। गैल्वेनोमीटर क्यों क्यों करंट इंड्यूस करेगा? क्योंकि उसके आसपास से मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। यही तो फिर आइडे ने बोला कि मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है, इसीलिए आपके पास करंट आ रहा है। करंट आएगा तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आएगी, क्योंकि करंट को नापने के काम क्या आता है? गैल्वेनोमीटर या एमीटर। बिल्कुल सही। Right hand thumb rule. Right hand thumb rule क्या बताता है? नीचे लिख रहा है आपका answer. Right hand thumb rule आपको बताता है कि आपके पास एक स्ट्रेट वायर है, स्ट्रेट वायर की डायरेक्शन में अपना थंब रखो, जो आपको कर्ल होगा ना, जो कर्ल होगा वो आपको क्या देगा? Direction of magnetic field. बिल्कुल सही है, ये एक पहला आंसर है जिसका आंसर सभी बच्चों ने एकदम करेक्ट दिया है। क्या राइट हैंड थंब रूल किसका? मैक्सवेल का डिसाइड करता है कि मैग्नेटिक फील्ड कहाँ स्ट्रेट कहाँ होगा और क्या स्टेट करता है। थंब को करो, थंब को करो डायरेक्शन ऑफ करंट, फिर जो आपकी फिंगर की डायरेक्शन होंगी वो देंगी आपकी मैग्नेटिक फील्ड। इधर इट इज एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज और clockwise. Clear? Ma'am system symmetry क्या होता है? सिस्टम सिमेट्री ये होता है बेटा कि जब तुम या तो उसकी मिरर इमेज बना दो या लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमेशा हमेशा सेम होती है। Thank you so much unique girl, thank you. Bye क्यों, बाय क्यों? अभी तो क्वेश्चंस बचे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, state the factor on which the strength of magnetic field at a point due to current carrying conductor depends. अब ये आपके पास करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसमें कितना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा? Bill is not the correct answer, not not not. इसमें कितना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, इसके लिए कौन कौन से फैक्टर है? एक फैक्टर तो सामने ही दिख रहा है, मोर करंट, जितना ज्यादा करंट करेंगे उतना ज्यादा फील्ड होगा।
ठीक है। और दूसरा क्या है, दूसरा क्या है कि जितना आप इस वायर से दूर जाते जाओगे, ये एक वायर रखी है, मैं यहाँ नीडल रखूं या यहाँ नीडल रखूं, किसमें ज्यादा डिफ्लेक्शन आएगी, ए पॉइंट में या बी पॉइंट में? किसमें ज्यादा डिफ्लेक्शन आएगी, पॉइंट ए में या पॉइंट बी में? बिल्कुल सही राशिद भैया, well done, thank you so much for putting lots of efforts, thank you, thank you so much यार, थैंक यू। आप लोगों के ऐसे कमेंट्स ना थोड़े दिन बना देते हैं यार हमारे भी कि ठीक है सुबह से काम कर रहे हैं, रात के नौ बजे तक मैडम क्लास ले रही हैं, तो भाई कुछ मैम का कुछ तो तारीफ कर ही देते हैं। मैम कब एंटी क्लॉकवाइज होता है, कब क्लॉकवाइज होता है? सिंपल सी चीज है, करंट अगर ऊपर है तो थंब ऊपर है, आपकी कर्ल कहाँ कर, कर रही है, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी। लेकिन अगर आपका करंट नीचे है, नीचे थंब करोगे तो आपकी कर्ल कहाँ जाएँगी, क्लॉकवाइज। <coughs> सॉरी, बिल्कुल सही, ए में ज्यादा होगा क्योंकि डिस्टेंस पे डिपेंड करता है कि आपका कितना मैग्नेटिक फील्ड है, किस पे डिपेंड करता है, डिस्टेंस पे। No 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 no, गलत चेतन, नहीं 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 नहीं, time flow in one direction. ये अब स्पेस टाइम ग्राफ पढ़ेंगे यहाँ बैठ के, अभी magnetic field effect of electric current आएगा, ठीक है। दोनों फैक्टर्स हो गए, directly proportional to amount of current और डिस्टेंस। आपको याद रखना है क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, किस चीज के फैक्टर्स पूछे हैं। Thank you so much Piyush, thank you, thank you so much. लेकिन आपको क्या याद रखना है यार, आपसे पूछा क्या है, फैक्टर पूछा है जब कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर में, आपसे कोई और चीज नहीं पूछी, कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर के बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन बचे, तीन क्वेश्चन बचे, जल्दी से करते हैं। ए बी सी, मुझे सबके आंसर चाहिए, इन तीनों में रूल बताने हैं, स्ट्रेट वायर का, फोर्स का और करंट इंड्यूस्ड का, कौन कौन से रूल यूज होते हैं। वन टू थ्री, जल्दी से सब लोग करंट का आंसर बता दो, जल्दी बता दो। यूनिफाइड थ्योरी ऑफ फिजिक्स, वाह यार वाह, पेपर है दस दिन बाद और इन्हें पढ़ना है unified theory of physics. Unified theory of physics नाम में ही इसका आंसर है। और can we find, okay find कर, नहीं नहीं, we can not find find it in this class. अच्छा आपका क्लियर नहीं है रूबी, आपने क्लासेस ली थी? इसका आंसर बताओ यार पहले का, कि किसी स्ट्रेट का वायर में जब आपको किसी स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर में अगर आपको फील्ड की डायरेक्शन निकालनी है तो कौन सा रूल बताएगा? इसको पता है यार, लेफ्ट हैंड थंब रूल। नहीं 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 नहीं, गलत कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं, राइट हैंड थंब रूल।
ठीक, दूसरा क्वेश्चन कि force experience by a current carrying straight conductor. Force कौन से फॉर्मूला से आता है? फोर्स को हम कौन से वाले रूल से निकालते हैं? फोर्स के लिए कौन सा था? राइट हैंड थंब रूल। हाँ वो तो मैक्सवेल का हो गया। फोर्स के लिए बताओ, फोर्स के लिए बिल्कुल सही Fleming's left hand rule. Last but not the least, आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वाली चीज कि करंट इंड्यूस्ड हुआ है, ये कौन से वाले रूल से पता चलता है? करंट कौन से रूल से पता चलता है? सुमिति ने तीनों का आंसर एक ही क्वेश्चन में दे दिया, अंशिका का भी आंसर आ गया। ठीक है, कौन से से? फ्लेमिंग का, फ्लेमिंग का right hand rule. Where did all the antimatter goes? Antimatter का भी पूरा एक यूनिवर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी यार, दो ही क्वेश्चन, दो ही क्वेश्चन बचे हैं, जल्दी जल्दी से करते हैं, टाइम भी हो गया अपना, थर्टी मिनट्स और बढ़ा दो। रोज तो नहीं बट हाँ अभी इलेक्ट्रिसिटी के करेंगे, magnetic weight of electric current के और भी क्वेश्चंस करेंगे, तो मिलते तो रहेंगे हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Two coil C1 and C2 wrapped around a non-conducting cylinder. Coil C1 is connected to a battery, ठीक है, and C2 is connected to a galvanometer. On pressing the key, the current start flows in the coil. State your observation in the galvanometer. क्या कह रहा है क्वेश्चन को फटाफट से हिंदी में रिपीट कर देते हैं कि दो कॉइल इस तरीके से आपस में जुड़ी हुई हैं, इसका नाम है C1, इसका नाम है C2। C1 तो बैटरी से जुड़ी हुई है, C2 गैल्वेनोमीटर से जुड़ी हुई है, ये है गैल्वेनोमीटर। ठीक है, अब ये कह रहा है कि अगर मैंने इस की को क्लोज कर दिया इस तरीके से तो इस वाली कॉइल में करंट बहने लग जाएगा, बह जाएगा करंट। ठीक है, मैंने की को क्लोज कर दिया है। फिर उसके बाद क्या करना है आपने कि यार अब ऑब्जर्वेशन बतानी है कि गैल्वेनोमीटर में क्या क्या होंगी।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। पहला है आपके पास when the key K is pressed on. आपके पास जब हम की को ऑन कर देंगे, ऑन का मतलब क्या है कि सर्किट में करंट बहेगा, तो गैल्वेनोमीटर में क्या डिफ्लेक्शन आएगी या नहीं आएगी? पहले क्वेश्चन का आंसर है नो करंट नो डिफ्लेक्शन। सुमिति आपने तो ऑन कर दी है की, की ऑन करी है तो करंट बहेगा, ये करंट बहेगा तो इसके, इसमें क्या आएगा, इसमें एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नाम का फिनोमिना आएगा, जिसकी वजह से एक करंट आएगा, करंट आएगा, करंट आएगा तो बहुत थोड़े से टाइम के लिए इस गैल्वेनोमीटर में एक डिफ्लेक्शन आएगी, डिफ्लेक्शन आएगी। जिसने भी पहले का आंसर लिखा है नो डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन आएगी लेकिन बहुत स्मॉल टाइम के लिए आएगी। इस स्मॉल टाइम को अगर आप एग्जाम में लिखते हो तो there is a very nice word for this, that is momentarily deflection. ठीक है, हाँ करंट होगा क्योंकि हमने जब की को प्रेस किया, ऑन किया तो करंट बहेगा, जिसकी वजह से इसके साथ वाली कॉइल में एक करंट इंड्यूस होगा। ओके ठीक है, नेक्स्ट चीज, when the current in coil C1 is switched off। अब आप क्या करोगे, करंट को बंद कर दोगे। पहले करंट को ऑन किया, दूसरे केस में करंट को फिर से ऑन कर दोगे। तो जब आप इसको ऑन करोगे तो जो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, हमें पता है कि जिस भी कॉइल में करंट बह रहा है, करंट बह रहा है तो उसके साथ साथ मैग्नेटिज्म आएगा, मैग्नेटिज्म आएगा तो उसकी वजह से इसमें एक करंट इंड्यूस होगा। दो फिनोमिना हो रहे हैं यहाँ पर। कौन से दोनों फिनोमिना हो रहे हैं? एक फिनोमिना हो रहा है जो ऑयस्टेड ने 1820 में बताया था कि आपने अगर करंट निकाल दिया, किसी कॉइल में करंट को बहा दिया, तो उसकी वजह से क्या होगा, क्या होगा, उसकी वजह से एक मैग्नेटिक फील्ड आएगा। और दूसरा फिनोमिना जो बेचारे फेराडे ने बोला था इतने सालों बाद, गुस्से में निकाल दिया कि जब अगर तुम्हारे पास यहाँ पर बैठा हुआ मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता रहेगा, जब तक चेंजिंग होगा तब तक तब तब इस वाली जो कॉइल है इसमें हमारे पास करंट आता रहेगा, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आता रहेगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन था when key K is pressed on, तुमने इस की को प्रेस कर दिया तो there will be a current. हाँ, उसके बाद इस करंट की वजह से हमारा मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ, जिसकी वजह से इसमें चेंजेस आए। जब ऑन करी तब भी डिफ्लेक्शन आएगा, जब ऑफ करी तब भी डिफ्लेक्शन आएगा, दोनों टाइम बहुत स्मॉल टाइम के लिए आएगा डिफ्लेक्शन। ठीक है, third is when the current is passed continuously through the coil C1। अब करंट को कंटिन्यूअसली पास कर रहे हो तो एक कंटिन्यूअस आपके पास क्या आता रहेगा, मैग्नेटिक फील्ड आता रहेगा। उस कंटिन्यूअस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इसमें क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड चेंज ही नहीं होगा। जब मैग्नेटिक फील्ड चेंज नहीं होगा तो नो डिफ्लेक्शन, क्योंकि आपके पास वर्ड आ गया है कॉन्टिन्यूस करंट फ्लो हो रहा है आपके पास। कॉन्टिन्यूस करंट फ्लो होने का मतलब है कि मैग्नेटिक फील्ड चेंज ही नहीं होगा, ना घटेगा ना बढ़ेगा। चेंज होने का मतलब क्या है कि बार बार घटाना बढ़ाना है। तो आपने कॉन्टिन्यूस करंट पास कराया है तो आपके पास जो एसोसिएटेड मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज नहीं हो रहा, तो कोई डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा। लास्ट क्वेश्चन, फिनोमिना का नाम बता दो। फिनोमिना का नाम बता दिया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, और रूल बता दो जिससे हमें डायरेक्शन ऑफ करंट कराना है। ये तीन चार बार कर चुके हैं कि फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल है, Fleming right hand rule. Last question, जल्दी से इस क्वेश्चन को पूरा कर लेते हैं यार, जल्दी जल्दी जल्दी। क्या है आपका लास्ट क्वेश्चन? लास्ट क्वेश्चन क्या है कि आपके एक चार्ज ने राइट एंगल पे एंट्री लिया है। What should be the nature of charge on the particle if it begins to move in a direction, uh, if it moves in a direction pointing vertically out of the page due to its interaction with the magnetic field? ठीक है, बताओ इसका आंसर। करंट कहां बह रहा है ये बताओ यार। If it begins to move verticular, vertically out of the page, क्या करोगे? फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगा दोगे। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल से अगर आपकी चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन यही आ जाती है, चार्ज पार्टिकल कहां मूव करेगा? जहां फोर्स एक्ट करेगा। फोर्स एक्ट जहां भी कर रहा है अगर वही डायरेक्शन आ जाती है तो पॉजिटिव चार्ज है, अगर उससे उल्टी डायरेक्शन आती है तो नेगेटिव चार्ज है। देख लेते हैं, लेफ्ट हैंड रूल ये है, लेफ्ट हैंड रूल में मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में ये कर दिया। उसके बाद क्या करना है आपको, वर्टिकुलरली आउटवर्ड आपने क्या लगाना है, वर्टिकली आउटवर्ड आपने लगाना है, मतलब out of the page, vertically vertically out of the page. जब आप करोगे तो आपके पास फील्ड इस ही डायरेक्शन में लग रहा है, जहां पर बिल्कुल सही पॉजिटिवली चार्ज चेतन ने, क्योंकि हम ये लोग पहले भी क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, क्योंकि डायरेक्शन लेफ्ट हैंड से सेम आ रही है इसीलिए हमारे पास ये कौन सा चार्ज हो गया, पॉजिटिव चार्ज। क्लियर? सबको क्लियर है क्या? मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन में फोर्स को रखोगे, फोर्स नीचे ही आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड करंट ये रहा, मैग्नेटिक फील्ड करंट ये लग रहा, आपकी नीचे की ही डायरेक्शन में फोर्स आ रहा है, that means it is a positively charge particle. ठीक है, यहां होते हैं आपके टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूरे।
अब जिसको भी कोई भी दिक्कत है वो भी पूछ सकता है, लेकिन उससे पहले आपको फिर से बता दूं, हम इलेक्ट्रिसिटी के भी ये सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं, तो उस वाले सेशन के लिए भी आप लोग हमसे जुड़िए रहिएगा, ठीक है। इससे पहले कि हम, जी हाँ जी सुमिति, सुमिति पूछो, क्वेश्चन पूछ लो अपना, कोई दिक्कत नहीं है। इट्स ओके विशाल, आप लेट आए, कोई नहीं, आप भी पूरी वीडियो अब रिकॉर्डेड देख सकते हैं, जिसने भी छोड़ी थी बीच में वो भी देख सकता है। सुमिति क्वेश्चन आपका कुछ पूछ रहे हैं आप, otherwise we'll end this class क्योंकि टाइम काफी ऊपर हो चुका है। ये कौन सा सब्जेक्ट है? ये फिजिक्स है बेटा, टेंथ क्लास की क्लास चल रही है। मैम सर ने बताया था जब की ओपन होती है तो करंट फ्लो नहीं होता, बिल्कुल सही बात है। की का दो ही चीज है कि आपके पास दो सिंबल है, ये है की ओपन, ये है की क्लोज, ओपन की और ये क्लोज की। जब इसमें हम डॉट लगा देंगे मतलब की को क्लोज कर देंगे तो करंट बह रहा है, ओपन का मतलब है करंट नहीं बह रहा है, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अच्छा सुमिति मैम सर ने बताया था, हाँ हाँ यही तो मैं बता रही हूँ, फ्लो नहीं होगा, करंट फ्लो नहीं होगा जब तक ओपन है, no current, no current, no current, ठीक है ठीक है ठीक है। जिसको भी ग्रुप में ऐड होना है अपना क्वेश्चन प्लीज छोड़ देना, कोई भी दिक्कत नहीं है ग्रुप में। अ, अ, अभी सॉरी कमेंट सेक्शन में अपना नंबर छोड़ देना। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much for watching, bye guys.